है।
ले आइए।
क्या नंदू हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहे?
बीवी बीमार है, अंदर है।
क्या हुआ भाभी को?
वही औरतों वाली बीमारी।
तुम्हारी बीमारी। ये सिगरेट कितने की है?
खर्चा इतना दस रुपए की।
दस रुपए की। और जेब में कितनी पड़ी?
एक और है।
मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है।
क्या बक रहा है?
ये देख, मौत लिखी है इस पे, मौत। और ये सैनिटरी पैड पे जिंदगी। हंस मत। दो सिगरेट के पैसे से भाभी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो माहवारी के वक्त गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है। और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है। यानी कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीद सकता है तू, एक अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच अब हंस। हीरोगिरी ये पीने में नहीं है, ये देने में है।
English Babu Desi Mem भारतीय हिंदी भाषा की उन्नीस सौ छियानवे की एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है, जिसमें शाहरुख खान और सोनाली बेंद्रे ने अभिनय किया है। ये शिथिल रूप से अमेरिकी romantic comedy It Started in Naples 1960 पर आधारित है। इस फिल्म के अधिकार अब शाहरुख खान की रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के पास हैं। तो दोस्तों, इस मूवी को निर्देशित किया है प्रवीण निस्लो ने, इसे लिखा है जीएम अयाज अली रजा ने और इस फिल्म को निर्मित किया है प्रवीण निस्लो ने और इसे अभिनीत किया है शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, छायांकन किया है रविकांत रेड्डी और संपादित किया है बी एन मायकरी ने और इस फिल्म में संगीत दिया है निखिल विनय जी ने और उत्पादन कंपनी है मुंबई और वितरित किया है दासा फिल्में और यह मूवी रिलीज हुई थी 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। इसकी कार्यकारी समय है एक सौ छप्पन मिनट। देश भाष भारत, भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात की जाए तो 3.5 करोड़ 2020 में 16 करोड़ या यूएस 2.1 मिलियन के बराबर है। अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो छः पॉइंट नवासी करोड़ 2020 में यानी कि 32 करोड़ या यूएस 4.2 मिलियन के बराबर है। तो कहानी दोस्तों शुरू होती है, विक्रम मयूर एक अमीर भारतीय इंग्लैंड में पैदा हुआ और पला बढ़ा। अपने दिवंगत भाई हरि के आठ वर्षीय बेटे नंदलाल यानी कि नंदू को उसकी देखभाल करने वाली चाची बिजुरिया द्वारा पाले जाने के लिए घर लौटता है। विक्रम को एक दुविधा का सामना करना पड़ता है जब वह नंदू को अपने परिवार के व्यवसाय को सीखने के लिए वापस इंग्लैंड ले जाने या बिजुरिया के साथ रहने के लिए भारत में रहने के लिए जोखिम के बीच फटा हुआ है।
जिसे वो धीरे धीरे प्यार करता है। इस फिल्म में शाहरुख खान गोपाल मयूर और उनके बेटों हरि और विक्रम के रूप में ट्रिपल भूमिका में नजर आ रहे हैं। गोपाल मयूर एक अरबपति व्यवसायी है। वो मयूर परिवार के मुखिया हैं, जो एक धनी एन आर आई व्यवसायी परिवार है, जो लंदन में पांच पीढ़ियों से रह रहा है। उसके दो बेटे हैं। बड़ा बेटा हरि एक पंजीकृत पायलट है, जो अपने पुश्तैनी भारत के प्रति गहरा लगाव रखता है, अपना अधिकांश समय मिनी इंडिया में बिताता है। लंदन के बाहरी इलाके में गोपाल जो प्रतीत होता है कि भारत का प्रशंसक नहीं है और इस तथ्य से प्रभावित नहीं है कि उसका बेटा अपने पैतृक देश से इतना प्यार करता है। उसने अपने अंग्रेजी व्यापार भागीदारी से वादा किया कि हरि बात की बेटी से शादी करेगा, जिसे लगता है कि उसे पसंद है। हरि हालांकि हरि एक अंग्रेजी महिला से शादी नहीं करना चाहता और अपने परिवार से शादी को रद्द करने के लिए विनती करता है, लेकिन कोई भी उसकी सुनता नहीं है। अपनी शादी के दिन वो अपने घर से भाग जाता है और भारत भागने के लिए एक विमान में सवार होता है। उसका विमान हिंद महासागर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे सभी के द्वारा मृत मान लिया जाता है। हरि हालांकि मुंबई में राख को धोता है, अभी भी जीवित है और बिजुरिया नाम की एक छोटी लड़की और उसकी बड़ी बहन कटारिया द्वारा पाया जाता है। कटारिया उसकी देखभाल करके और प्यार से उसकी देखभाल करके उसे स्वस्थ करती है। उनके ठीक होने के बाद हरि को पता चलता है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें आधिकारिक तौर पर मृत घोषित कर दिया गया है। एक बचाव अभियान के बाद उनके शरीर को खोजने में विफल रहा। वो कटारिया से शादी करके अपने प्यारे भारत में एक नया जीवन जीने के लिए इस अवसर का लाभ उठाते हैं, जिससे उसे प्यार हो जाता है। कटारिया जल्द ही हरि के बच्चे के साथ गर्भवती हो जाती है। खुशी लंबे समय तक नहीं रहती, क्योंकि दिवाली उत्सव के दौरान उनके घर में आग लग जाती है। हरि और कटारिया को घातक रूप से घायल कर दिया जाता है, जो दोनों अपने बेटे नंदू की डिलीवरी के बाद तुरंत मर जाते हैं। बिजुरिया ने नंदू को पालने के लिए अपनी शिक्षा का त्याग कर दिया। बार डांस के रूप में नौकरी करने से पहले उसने खिलने, खिलाने पिलाने के लिए, पैसे कमाने के लिए उन्होंने ऐसा काम करना शुरू कर दिया। आठ साल बाद गोपाल का छोटा बेटा विक्रम मयूर, जो भारत पर एक नकारात्मक दृष्टिकोण रखता है, अपने पिता के उत्तराधिकारी के रूप में अपने परिवार के उद्योग के अध्यक्ष और मौलिक के रूप में सफल हुआ है, जबकि यह खुलासा नहीं किया गया कि गोपाल के साथ क्या हुआ है, जिससे कभी नहीं दिखाया गया। फिल्म में फिर वो जल्द ही एक सफल और एक उद्योगपति बन जाता है। वकील मददगार बिजुरिया और कटारिया के पारिवारिक मित्र टेलीविज़न पर विक्रम का एक साक्षात्कार देखते हैं और उन्हें पता चलता है कि वो हरि का छोटा भाई और नंदू का चाचा है। वो बिजुरिया और नंदू दोनों को अपने साथ ले जाने के लिए उसे भारत लाने की साजिश रचते हैं। वो हरि के खिलाफ मामला दर्ज करा देते हैं, जिससे विक्रम को भ्रम की स्थिति में मुंबई आने के लिए मजबूर किया जाता है। विक्रम को पता चलता है कि उसका भाई विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। दो साल तक भारत में रहा, जिसके दौरान उसकी पत्नी के साथ उसकी वास्तविक मृत्यु से पहले उसकी शादी हो गई थी और उसका एक बेटा था। विक्रम का मानना है कि उस, उनके भाई का बेटा उनके पारिवारिक उद्योग की अगली पीढ़ी है और इसीलिए उन्हें वापस लंदन ले जाना चाहिए। बिजुरिया जो नंदू से बहुत प्यार करती है और उसके साथ भाग नहीं लेना चाहती, इस पर आपत्ति करता है। बिजुरिया को पता चलता है कि अगर विक्रम अदालत में जाता है तो वो हमेशा के लिए नंदू को खो देगी और इसीलिए वो रानी रानी देवी होने का नाटक करती है, जो नंदू की संरक्षक है। विक्रम उसके प्यार में पड़ जाता है और धीरे-धीरे उससे प्यार करने लगता है, लेकिन एक दिन उसकी सच्चाई उसके सामने आ जाती है। विक्रम अपने भतीजे को तुरंत अपने साथ वापस ले जाने का फैसला करता है। भतीजा जो अपने नए चाचा से घृणा करता है और अपनी चाची को एक माँ की तरह प्यार करता है, इसका विरोध करता है, लेकिन विक्रम अडिग रहता है। बिजुरिया नंदी नंदू को विक्रम के साथ जाने के लिए मजबूर करती है। यह जानने के बाद कि नंदू स्कूल छोड़ देता है और बिजुरिया से शादी करने के लिए पैसे कमाने के लिए छोटे-मोटे काम करता है। उसे जबरन एक गुंडे भीमा खलासी के साथ सोने के लिए ले जाया जाता है, जिस पर उसकी नज़र थी। जब विक्रम को इसके बारे में पता चलता है तो वो भीमा खलासी के बिजुरिया के साथ बलात्कार करने से ठीक पहले उसके ठिकाने पर आ जाता है। विक्रम गुंडे पर काबू पाता है और बिजुरिया को बचाता है। वो आश्वस्त है कि बिजुरिया अपने भतीजे के लिए सबसे अच्छे माता-पिता होंगे। विक्रम बिजुरिया से शादी करता है और उसे उसके भतीजे को अपने साथ वापस ले जाता है। तो दोस्तों, इस कहानी में किसने किस कैसा रोल किया उसके बारे में हम आपको परिचित कराते हैं। विक्रम मयूर, हरि मयूर, गोपाल मयूर के रूप में है शाहरुख खान, बिजुरिया के रूप में है सोनाली बेंद्रे और मास्टर मयूर यानी कि नंदू के रूप में है अरहान सिंह अभिनेता, किरण कुमार भीमा खलासी के रूप में है।
सईद जाफरी वकील मददगारी के रूप में है। बेटर के रूप में है विवेक वासवानी, सुधीर दलवली डॉक्टर के रूप में है। राजेश्वरी सचदेव कटारिया के रूप में है। हिटमैन के रूप में मुश्ताक खान है। टीवी साक्षात्कार के रूप में है अंजू महेंद्रू, शशि किरानो, सुरेश भगवती, गुलशन बावरा, गुरबचन सिंह, अजय वाधवकर, श्रीचंद मखीजा, के के राजो, रमन वाधवन। अंग्रेजी Babu Desi Mem में कुल सात गाने हैं। नंबर एक, भरतपुर लुट गया, पूर्णिमा जी ने संगीत दिया है। नंबर दो, दीवाना मैं तेरा दीवाना, कुमार सानू और अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, हे बिजुरिया सन, उदित नारायण और अलका याग्निक, जाली मुखर्जी जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर चार, ना तेरे बिना, कविता कृष्णमूर्ति जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर पाँच, love me honey honey, Udit Narayan और पूर्णिमा जी ने आवाज़ दिया है। नंबर छः, कैसे मुखड़े से, आशा भोसले जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर सात, ढोल बाजे खुदम, विनोद राठौड़, अलका याग्निक जी ने अपनी आवाज़ दी है। English Babu Desi Mem ने भारत में 6.40 करोड़ यूएस चौरासी हज़ार और अन्य देशों में एक सौ पैंतीस हज़ार डॉलर उनचास पॉइंट इकसठ लाख की कमाई की, जो अपने तीन पॉइंट पचास करोड़ यूएस चार सौ साठ हज़ार बजट के मुकाबले दुनिया भर में कुल छः पॉइंट नवासी करोड़ यूएस नौ सौ हज़ार है। इसका विश्वव्यापी शुरुआती सप्ताह वन पॉइंट उनहत्तर करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार था और इसके पहले सप्ताह में पचास पॉइंट बत्तीस करोड़ यूएस छः पॉइंट छः मिलियन की कमाई की थी। ये दुनिया भर में उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। अगर दोस्तों भारत में इसके कलेक्शन की बात की जाए तो फिल्म ने शुक्रवार 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को 145 स्क्रीनों पर शुरुआत की और अपने शुरुआती दिन में इकतीस लाख यूएस इकतालीस हज़ार की कमाई की। इसने अपने शुरुआती सप्ताह में एक करोड़ यूएस एक सौ तीस हज़ार की शुद्ध कमाई की और इसका पहला सप्ताह वन पॉइंट एक सौ चौंसठ करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार का था। फिल्म ने कुल तीन पॉइंट अठहत्तर करोड़ यूएस पाँच सौ हज़ार की कमाई की और बॉक्स ऑफिस इंडिया द्वारा इसे फ्लॉप घोषित कर दिया गया था। और प्रवासी की बात की जाए तो इनसे भारत के बाहर एक सौ पैंतीस हज़ार उनचास पॉइंट इकसठ लाख कमाए। विदेशों में ये उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी।
चाहत मूवी, इस फ़िल्म को निर्देशित किया है महेश भट्ट द्वारा। उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक संगीतमय फ़िल्म है। इस फ़िल्म के कलाकार शाहरुख खान, पूजा भट्ट, नसीरुद्दीन शाह, राम्या कृष्णन और अनुपम खेर हैं। शाहरुख खान ने अक्टूबर 2013 में रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के बैनर तले महेश भट्ट ने इस फ़िल्म को अधिकार हासिल किए। फ़िल्म को 2009 में प्रेम रोगी के रूप में उड़िया में दोबारा बनाया गया था। रूप सिंह राठौर अपने पिता की तरह ही राजस्थान में एक गायक है, जो अब बीमार है और उन्हें बॉम्बे में तत्काल चिकित्सा देखभाल की आवश्यकता है। एक दिन जब वो अजय नारंग के होटल में गा रहा होता है, अजय की बहन रेशमा के रूप में उससे प्यार हो जाता है। रेशमा एक बिगड़ैल लड़की है और अजय उसकी आखिरी ख्वाहिश देखता है। दुर्भाग्य से रूप को पूजा नाम की एक नर्स से प्यार हो जाता है। इस बीच रेशमा रूप पर मोहित हो जाती है और अपने भाई से उसे अपने होटल में गाने के लिए फिर से बुलाने के लिए कहती है। लेकिन जब वो देखती है कि सभी लड़कियाँ रूप की चापलूसी कर रही हैं तो वो बहुत क्रोधित हो जाती है और उससे कहती है कि वो उस अभी उसके लिए ही गाएँ। हालाँकि रूप इस प्रस्ताव का लेने के बजाय प्रतिद्वंदी पटेल के लिए एक काम करना पसंद करता है। अपनी बहन को हर कीमत पर खुश रखने का अजय का जुनून चलन में आता है और पटेल को उसके द्वारा बेरहमी से पीटा जाता है, जब तक कि वो रूप को उसके होटल से बाहर निकालने के लिए सहमत नहीं हो जाता। अपने पिता के ऑपरेशन के लिए पैसे की सख्त ज़रूरत के कारण रूप के पास रेशमा से सहमत होने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। रूप ने पूजा से ब्रेकअप कर लिया है। उनके पिता का ऑपरेशन सफल होता है, लेकिन उनके पिता उनकी स्थिति से दुखी होते हैं और बॉम्बे छोड़ने का फैसला करते हैं। रूप बाद में अपने पिता और पूजा के साथ खुद बॉम्बे छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब रेशमा आत्महत्या करने की कोशिश करती है तो उसकी योजना बाधित हो जाती है। फिर भी पूजा और रूप की शादी हो जाती है। घटनाओं में ऐसे मोड़ से निराशा रेशमा और उसका भाई अजय उनके जीवन को दयनीय बनाने के लिए कई योजनाएँ बनाते हैं। वो रूप के पिता को अपने पैरों पर रूप के साथ फांसी पर रखता है, पूजा के साथ साथ और रूप से पूजा और उसके पिता को बचाने के लिए कहता है। रूप के पिता ने रूप को लात मारी, खुद को बलिदान कर दिया ताकि वो पूजा को बचा सके। रूप अजय की पार्टी में दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, जहाँ पूजा को भी बांधा जाता है। लड़ाई के दौरान रेशमा पूजा को लेकर आती है और पूजा को जान से मारने की धमकी देती है कि अगर आप अपने रूप अपने भाई से लड़ना बंद नहीं करोगे तो अजय के रूप में गोली मारने की कोशिश की, लेकिन पूजा जो उसे देखता है रूप को धक्का देता है और रेशमा को गोली मार दी जाती है और मार दिया जाता है। नारंग हैरान रह जाते हैं और कैटोनिक अवस्था, जबकि रूप और पूजा बच जाते हैं। English Babu Desi Mem में शाहरुख खान की भूमिका बहुत अच्छी रही और अपना योगदान बहुत अच्छा दिया और अपने अभिनय के लिए ये आज भी देश में और विदेशों में भी जाने जाते हैं। तो सब जानते हैं इनके विषय में, इनका जीवन और इनके बारे में। शाहरुख खान हिंदी फिल्मों के अभिनेता होने के साथ साथ निर्माता और टेलीविज़न पर्सनालिटी भी है। उन्हें लोग प्यार से बॉलीवुड का बादशाह, king of Bollywood, king Khan और किंग ऑफ रोमांस भी कहते हैं। वे लगभग सभी शैलियों की फिल्मों रोमांस, ड्रामा, कॉमेडी, एक्शन में काम कर चुके हैं। लॉस एंजलिस टाइम्स ने उन्हें दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार बताया है। उनके प्रशंसकों की संख्या भारत के साथ साथ विदेशों में भी बहुत ज़्यादा है। 2014 में एक रिपोर्ट के अनुसार शाहरुख खान दुनिया के दूसरे सबसे अमीर एक्टर हैं। उनके खाते में 14 फिल्म फेयर अवार्ड्स, लंदन के मैडम तुसाद संग्रहालय में उनकी वैक्स की मूर्ति की स्थापित है। शाहरुख खान का जन्म दिल्ली दिल्ली में हुआ था। उनके पिता का नाम मीर ताज मोहम्मद खान है। उनके पिता पेशावर पाकिस्तान से थे। उनकी मां का नाम लतीफ़ फातिमा है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम शहनाज लाला रुख है और वह भी लाला रुख शाहरुख खान के साथ मुंबई में रहती हैं। शाहरुख ने एक बार ट्विटर पर जानकारी देते हुए बताया कि उनके पिता पठानी और मां हैदराबादी हैं। शाहरुख खान की पढ़ाई की बात की जाए तो शाहरुख खान की शुरुआती पढ़ाई सेंट कोलंबस स्कूल दिल्ली से हुई थी। उन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के लिए हंसराज कॉलेज ज्वाइन कर लिया था, लेकिन उनका ज़्यादातर समय दिल्ली थिएटर एक्शन ग्रुप में बीता था, जहां से उन्होंने थिएटर निर्देशक बैरी जान के साथ सानिध्य में अभिनय के गुरु सीखे। इसके बाद उन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया में जनसंचार में स्नातकोत्तर की पढ़ाई शुरू की, तो लेकिन अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने ये छोड़ दिया। शाहरुख खान एक ऐसे अभिनेता रहे जिनके प्रशंसक हर उम्र और हर वर्ग के लोग हैं, खासकर लड़कियां उनकी काफ़ी दीवानी हैं। लेकिन बावजूद उनके शाहरुख खान का किसी के साथ अफेयर या प्रेम संबंध नहीं रहा। वे अपनी पत्नी के लिए हमेशा वफादार रहे और अपने परिवार से बेहद प्यार करते हैं। शाहरुख खान ने गौरी से शादी की, जो हिंदी हिंदू पंजाबी परिवार से आती हैं। उनके तीन बच्चे हैं, आर्यन, सुहाना और अबराम। फिल्म इंडस्ट्री में उन्हें सबसे अच्छा पिता भी माना जाता है, क्योंकि वे अपने बच्चों से बेहद प्यार करते हैं और उनके साथ अच्छा समय बिता जाता है और अपना समय बिताते हैं। जाने शाहरुख खान की सबसे ज़्यादा पसंदीदा फिल्में कौन सी हैं। शाहरुख खान के करियर की शुरुआत टेलीविज़न से हुई थी। दिल, दरिया, फौजी, सर्कस जैसे सीरियल्स से उन्होंने अपनी पहचान बनाई। उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म दीवाना से हुई थी, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला था। उस समय यह फिल्म सुपरहिट हुई। इसी फिल्म ने शाहरुख खान को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में स्थापित किया। इसके बाद शाहरुख खान ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वे लगातार सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते गए। धीरे धीरे वे आलोचकों के साथ साथ जनता की पसंद बन गए और लड़कियों के बीच तो काफ़ी प्रसिद्ध हो गए। तो दोस्तों, इनकी फ़िल्मों के बारे में जानते हैं, इनकी कौन कौन सी फ़िल्में प्रसिद्ध फ़िल्में हैं। दीवाना, बाजीगर, डर, कभी हाँ कभी ना, करण अर्जुन, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे, चाहत, कोयला, यस बॉस, परदेश, दिल तो पागल है, दिल से कुछ कुछ होता है, जोश, मोहब्बतें, कभी खुशी कभी गम, देवदास, कल हो ना हो, मैं हूँ ना, वीर ज़ारा, डॉन, चक दे इंडिया, ओम शांति ओम, रब ने बना दी जोड़ी, Maya name, my name is Khan, Ra.One, Don two, जब तक है जान, Chennai express, happy new year जैसी प्रसिद्ध फ़िल्मों में शाहरुख खान ने अपनी एक्टिंग एक्टिंग का लोहा मनवाया है। सोनाली बेंद्रे ने भारतीय फ़िल्म जगत में अपने बेहतरीन अभिनय से सभी भारतीयों के दिल में राज किया है। उन्होंने अपने काबिलियत के कारण बॉलीवुड में एक अलग पहचान बनाई है। तो इनका नाम है सोनाली बेंद्रे, इनके पति का नाम है गोल्डी बहल और इनकी जन्मतिथि है एक जनवरी 1975, जन्म स्थान मुंबई, धर्म हिंदू। पहली फ़िल्म इनकी थी आग और आखिरी फ़िल्म थी once upon a time in Mumbai दोबारा 2013 में। सोनाली बेंद्रे का जन्म और प्रारंभिक जीवन के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। सोनाली बेंद्रे का जन्म 1 जनवरी 1975 को महाराष्ट्र के मुंबई शहर में एक हिंदू परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम जीत बेंद्रे है, जो एक सरकारी नौकरी करते थे। इनकी माता का नाम रूसी बेंद्रे है, जो एक गृहिणी हैं। सोनाली जी के परिवार में कुल पाँच सदस्य हैं, जिनमें उनके माता-पिता और दो भाई हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में सोनाली की मुलाकात गोल्डी बहल से फ़िल्म नाराज़ के सेट पर हुई। इसके बाद करीब आठ सालों तक इन्होंने एक दूसरे को डेट किया और 12 नवंबर 2002 में सोनाली ने गोल्डी बहल से विवाह कर लिया। इनका एक बेटा है जिसका नाम रणवीर रणवीर बहल है। तो दोस्तों, सोनाली बेंद्रे की शिक्षा के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो सोनाली बेंद्रे ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा बेंगलुरु के केंद्रीय विद्यालय मल्लेरम की। इसके बाद सोनाली ने आगे की पढ़ाई Holy Cross Convent High School Mumbai और बेलम गर्ल्स स्कूल देहरादून से पूरी की। फिर सोनाली बेंद्रे ने मुंबई के रामनारायण रुइया कॉलेज से अपना एजुकेशन पूरा किया। तो दोस्तों, सोने सोनाली बेंद्रे के करियर की बात की जाए तो सोनाली बेंद्रे ने अपने करियर की शुरुआत एक मॉडल के रूप में की थी। मॉडलिंग के दौरान ही सोनाली को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पहली फ़िल्म ऑफ़र की गई थी और इनकी पहली फ़िल्म का नाम आग था। इस फ़िल्म में गोविंदा और शिल्पा शेट्टी ने भी काम किया था। इस फ़िल्म में सोनाली बेंद्रे के अभिनय की खूब प्रशंसा हुई थी, जिसके लिए इन्हें new fame of the year फिल्म फेयर और first screen most promising newcomer पुरस्कार भी मिला था। शुरुआत के सोनाली का काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था, परंतु अपने अच्छे अभिनय के कारण वर्ष उन्नीस सौ छियानवे की आई दिल जले फिल्म में उन्हें पूरे देश में मशहूर कर दिया। इस फिल्म में अजय देवगन इनके दो स्टार थे। इसके साथ इन्होंने कादर खान, सुनील शेट्टी, शक्ति कपूर के साथ भाई उन्नीस सौ सत्तानवे में, आमिर खान के साथ सरफरोश जक, शाहरुख खान, काजोल, जूही चावला के साथ डुप्लीकेट, कधाल कलर, धीमन तमिल, सलमान खान, करिश्मा कपूर और सैफ अली खान के साथ हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में, तेरा ते तेरा मेरा साथ रहे 2001 और अनाहत 2003 जैसे फिल्मों में काम किया है। सोनाली बेंद्रे ने बॉलीवुड के चारों खान अभिनेता सलमान खान, आमिर खान, शाहरुख खान, सैफ अली खान के साथ काम किया है। इसके साथ ही इन्होंने अन्य स्टार अक्षय कुमार और साउथ के प्रसिद्ध स्टार चिरंजीवी के साथ भी काम किया है। जब 1 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को माइकल जैक्सन भारत आए थे तो सोनाली बेंद्रे ने उनकी बखूबी स्वागत किया था। सोनाली बेंद्रे जी को अभिनय के क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए पद्मश्री और पद्म पुरस्कार भी भारत सरकार द्वारा दिया जा चुका है। तो सोनाली बेंद्रे ने एक ट्विटर के माध्यम से खुद को कैंसर होने की जानकारी दी। सोनाली बेंद्रे को हाई ग्रेड कैंसर हो गया था, जो शरीर के अन्य भागों से भी फैल हो गया था। जब यह हो रहा था तब इन्हें इसका पता भी नहीं चला। उन्होंने अभी एक छोटे से सिरदर्द की जांच करवाई, जिसके बाद इस बीमारी का खुलासा हुआ। वाकई कैंसर एक बहुत खतरनाक बीमारी है, जिससे लड़ने के लिए हिम्मत और साहस की बहुत ज़रूरत होती है। हम सोनाली बेंद्रे जी के जल्द ठीक होने की आशा करते हैं। English Babu Desi Mem में किरण कुमार ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो दोस्तों, इनके बारे में जानने की हम कोशिश करते हैं। तो चलो दोस्तों, इनके बारे में हम जानने का प्रयास कर रहे हैं। किरण कुमार का जन्म 20 अक्टूबर 1945 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। किरण एक कश्मीरी पंडित परिवार से हैं। उनके पिता का नाम जीवन कुमार है। उनकी मां के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। उनकी दो बहनें हैं और एक भाई है। उनके भाई का नाम भूषण जीवन और बहनों के नाम निक्की जीवन, रिक्की उग्रा हैं। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई इंदौर के एक बोर्डिंग स्कूल से की है। उसके बाद उन्होंने मुंबई के बांद्रा में आरडी नेशनल कॉलेज में दाखिला लिया और बाद में पुणे में film and television industry of India में दाखिला लिया। किरण कुमार एक भारतीय थिएटर अभिनेता हैं जो हिंदी, राजस्थानी, गुजराती फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत हिंदी टीवी जगत से की है। उनकी कुछ प्रसिद्ध टीवी सीरियल हैं धर्म युद्ध, शपथ, अंधी, आर्यमान, एहसास, घुटन, मंजिल, मर्यादा, कर्ण द डिटेक्टिव, मिली, वैदेही, विरासत, संयुक्त वारसी जैसी कुछ उनकी प्रसिद्ध फिल्में हैं। प्यार किया तो डरना क्या, इंस्पेक्टर, खुदा गवाह, अपराधी, ब्रदर्स बॉबी जासूस, Akashvani with love Delhi, lock, Kargil, कियो किल माई जथ नहीं, बोल्ट जीवनदाता। हाल ही में उनकी एक न्यूज आई कि वे कोरोना पॉजिटिव हो गई हैं और वे अपने घर में ही खुश कुछ दिनों के लिए क्वारंटाइन हैं। उन्होंने पिछले दस दिनों से खुद को अपने घर में क्वारंटाइन रखा है और इस खबर की पुष्टि उन्होंने खुद की है। तो दोस्तों, किरण कुमार की शादी गुजराती एक्ट्रेस सुषमा शर्मा से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटा का नाम शौर्य कुमार और जो एक अभिनेता हैं, उनकी बेटी का नाम विकास कुमार है। English Babu Desi Mem में राजेश्वरी सचदेव एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस हैं, जो कि अपने अभिनय को बखूबी निभाया है, जो कि हिंदी सिनेमा में सक्रिय हैं। अगर इनके निजी जीवन की बात की जाए तो राजेश्वरी सचदेव का जन्म 2 मार्च मुंबई में एक पंजाबी परिवार में हुआ था। राजेश्वरी की शादी टीवी फिल्म अभिनेता वरुण बडोला से हुई है। तो इनके करियर की बात क्या है तो हम इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। राजेश्वरी नर अपने करियर की मराठी सिनेमा की हैं। इसके बाद उनकी पहली फिल्म श्याम बेनेगल निर्देशित सूरज का सातवां घोड़ा थी। यह फिल्म काफ़ी बड़ी हिट साबित हुई थी। इसके बाद वो सरदारी बेगम, समर हरी भरी, Netaji Subhash Chandra Bose the forgotten hero जैसी फिल्मों में नजर आई हैं। बॉलीवुड के अलावा वो Hollywood film Little Buddha, Tales of Kamasutra में भी दिखाई दी हैं। प्रवीण निश्चल ने अपने करियर की फिल्म में जो काम किया है वो बखूबी निभाया है। इन्होंने English Babu Desi Mem फिल्म में बखूबी इस फिल्म को निर्देशित किया है। इनके निर्देशन और लेखन हैं। उन्होंने पिक्चर फिल्में, टीवी सीरियल और टीवी विज्ञापन बनाए हैं। वो अभिनेता नवीन निश्चल के छोटे भाई हैं। इनका जन्म दिल्ली, भारत में हुआ था। ये भारतीय हैं। इनका सक्रिय वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर से इन्होंने फिल्मी करियर में काम करना शुरू किया है। तो दोस्तों, इनके जीवन के बारे में हम जानने का प्रयास करते हैं। प्रवीण निश्चल का जन्म दिल्ली में हुआ था और उनकी प्रारंभिक शिक्षा कलकत्ता के पार्क इंग्लिश स्कूल में हुई थी।
जिसमें कक्षा आठ से उन्होंने वर्ष के सबसे उत्कृष्ट छात्र के स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था। अपने प्रारंभिक वर्षों से वो अभिनय और वाद विवाद में मंच पर बहुत सक्रिय थे, जिसमें उन्होंने कई पुरस्कार जीते। आठ के बाद वे दिल्ली स्कूल चले गए और Delhi public school Mathura road में अपनी स्कूल, स्कूली शिक्षा पूरी की, जहां उन्हें वाद विवाद में कई पुरस्कार मिले और उन्होंने स्कूल के वार्षिक दिवस समारोह में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर द्वारा सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार भी दिया गया था। जाकिर हुसैन ने उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से बीएससी से स्नातक किया है। फिर उन्होंने हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में छात्र दर्शन में एमए में प्रवेश लिया, लेकिन इसे आधा ही छोड़ दिया और फिल्मों में काम करने के लिए मुंबई आ गए और अपने भाई नवीन निश्चल के साथ शामिल हो गए, जो उस समय पहली बॉलीवुड फिल्म सावन भादों में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। तो दोस्तों, इनके करियर की भी हम जानकारी आपको बता देते हैं। तो प्रवीण ने अपने करियर की शुरुआत मोहन सहगल के मुख्य सहायक निर्देशक के रूप में फिल्म सावन भादों की जोड़ी नवीन निश्चल और रेखा ने अभिनय किया था। उन्होंने मोहन सहगल को प्रोडक्शन में भी मदद की और कई सालों तक अपने भाई नवीन के लिए बिजनेस सेट रहे। उन्होंने नवीन, रेखा, रीना राय, अमजद खान, प्रेम चोपड़ा आदि अभिनीत फिल्म जान से प्यार में एक निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू किया, जिसमें आर डी बर्मन का संगीत था। फिल्म की शुरुआत आशा भोसले द्वारा दिए गए थे। दो गानों की रिकॉर्डिंग से हुई थी। ये भारतीय भावनाओं के साथ अंतर्राष्ट्रीय जेम्स बॉन्ड बार्ड की तर्ज पर था। अपने समय की सबसे महंगी फिल्म। इस फिल्म का विशेष प्रभावी आपजी स्टूडियो लॉस एंजल्स के जॉन डिक्स्टा द्वारा दिया जाना था, जिन्होंने जॉर्ज लुकास के साथ साझेदारी में महाकाव्य फिल्म स्टार वार्स बनाई थी। इसको लेकर कई तरह की चर्चाएं भी हुई। प्रवीण ने फिल्म की सात रीलों की शूटिंग की, लेकिन दुर्भाग्य से निर्माता द्वारा फिल्म को छोड़ दिया गया क्योंकि वो वित्तीय कठिनाइयों में भाग गया था। एक ऐसी प्राकृतिक की थे जिन्होंने दुर्भाग्य से फिल्म को किसी अन्य प्रोडक्शन हाउस द्वारा अपने हाथ में लेने की अनुमति नहीं ली। इसी शुरुआती झटके के बाद प्रवीण ने शरद चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित बंगाली ऐतिहासिक क्लासिक श्रीकांत के चार खंडों के अधिकार के लिए उन्होंने दूरदर्शन के लिए प्रायोजित टीवी सीरियल में पहले दो खंड बनाए, जिसे श्रीकांत कहा जाता है, जिसमें फारूक शेख, सुजाता मेहता, प्रियदर्शनी, भारत भूषण आदि शामिल हैं। ये अली द्वारा, अली रजा द्वारा लिखा गया था, जयदेव द्वारा संगीत था और मनमोहन शेट्टी के साथ संयुक्त रूप से निर्मित किया गया था। और प्रदीप उप्पुरु यह सीरियल आधे घंटे के 18 एपिसोड का था और पूरी तरह से फिल्म पर शूट किया गया था। सीरियल था यह एक बड़ी सफलता थी कि इसे बड़ी आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। यह बीबीसी के चैनल वन और टू पर प्रदर्शित होने वाला अब तक पहला एशियाई धारावाहिक था। उपरोक्त धारावाहिक के कुछ हिस्सों का उपयोग करते हुए प्रवीण ने कुछ और शूट किए। एक फीचर फ़िल्म राजलक्ष्मी बनाई गई। इसमें मिस्टर एफ़ सी मेहरा को मुख्य रूप से विदेशी बाजारों के लिए बेचा गया था। धारावाहिक की सफलता के बाद दूरदर्शन ने तब तक प्रवीण को क्लासिक उपन्यास के तीसरे खंड में काम करने के लिए आमंत्रित किया और फिर आधे घंटे के 24 एपिसोड में श्रीकांत बनाने के लिए कमीशन दिया। फारूक शेख ने फिर श्रीकांत की भूमिका निभाई और उनके साथ कलाकारों में शामिल हुए। इरफान खान, मृणाल कुलकर्णी, रविंद्र मनकानी, ए के हंगल आदि। इसके द्वारा प्रवीण ने शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, रशीद जाफरी आदि अभिनीत एक feature film English Babu Desi Mem का निर्माण और निर्देशन पूरा किया। उन्होंने 90 मिनट की एक टीवी फ़िल्म जहाँ प्यार मिले का निर्माण, लेखन और निर्देशन किया। अवधि चैनल पर नौ पर कार्यक्रम निर्देशन की कटौती के लिए 2002 में मनमोहन शेट्टी की कंपनी एड ब्लैस शामिल है और एंटरटेनमेंट वन ऑफ़ नाम के एक फ़िल्म प्रोडक्शन डिविजनल शुरू किया। कंपनी ने लगभग 20 फीचर फ़िल्मों को वित्त पोषित और सपोषित किया। कंपनी की ओर से रिलीज़ होने वाली पहली फ़िल्म 2003 में गंगा जल थी, जिसमें प्रवीण ने प्रकाश झा के साथ निर्माता और पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। 2007 में प्रवीण ने एडलैब्स, जो रिलायंस एडलैब्स बन गया है, को छोड़ दिया और राम गोपाल वर्मा के साथ पार्टनर बन गए हैं। दोनों ने मिलकर फ़िल्म, तीनों फ़िल्मों का निर्माण किया। इसमें पहले अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन और ऐश्वर्या राय अभिनीत सरकार राज थी। इसके बाद कनेक्ट और फूंक दी 2009 में वो अलग हो गए थे, जिसके बाद वो प्रवीण ने दो पार्टनर्स निवास और रयान सुआरेस के साथ एक विज्ञापन film company White Onion Films शुरू की और कई टीवी विज्ञापनों का निर्माण किया। प्रवीण एक पिक्चर फ़िल्म का निर्माण कर रहे हैं। फ़िल्म की स्क्रिप्ट उन्होंने लिखी है। प्रवीण को एक लाइन प्रोडक्शन कंपनी भी है, जो फीचर फ़िल्मों, टीवी विज्ञापनों, फ़ोटो शूट आदि के लिए लाइन प्रोडक्शन, कास्ट रिपोर्टिंग और अकाउंटिंग करती है। अंग्रेजी बाबू देसी मैम भारतीय हिंदी भाषा की उन्नीस सौ छियानवे की एक रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है, जिसमें शाहरुख खान और सोनाली बेंद्रे ने अभिनय किया है। यह शिथिल रूप से अमेरिकी romantic comedy It Started in Naples 1960 पर आधारित है। इस फ़िल्म के अधिकार अब शाहरुख खान की रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के पास हैं। तो दोस्तों, इस मूवी को निर्देशित किया है प्रवीण निश्लो ने, इसे लिखा है जीएम अयाज अली रजा ने और इस फ़िल्म को निर्मित किया है प्रवीण निश्लो ने।
और इसे अभिनीत किया है शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, छायांकन किया है रविकांत रेड्डी और संपादित किया है बी एन मायकरी ने। और इस फिल्म में संगीत दिया है निखिल विनय जी ने और उत्पादन कंपनी है मुंबई और वितरित किया है दासा फिल्में। और यह मूवी रिलीज हुई थी 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। इसकी कार्यकारी समय है एक सौ छप्पन मिनट। देश भास भारत, भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात की जाए तो 3.5 करोड़ 2020 में 16 करोड़ या यूएस 2.1 मिलियन के बराबर है। अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो छः पॉइंट नवासी करोड़ 2020 में यानी कि 32 करोड़ या यूएस 4.2 मिलियन के बराबर है। तो कहानी दोस्तों शुरू होती है विक्रम मयूर एक अमीर भारतीय इंग्लैंड में पैदा हुआ और पला बढ़ा। अपने दिवंगत भाई हरि के आठ वर्षीय बेटे नंदलाल यानी कि नंदू को उसकी देखभाल करने वाली चाची बिजुरिया द्वारा पाले जाने के लिए घर लौटता है। विक्रम को एक दुविधा का सामना करना पड़ता है जब वह नंदू को अपने परिवार के व्यवसाय को सीखने के लिए वापस इंग्लैंड ले जाने या बिजुरिया के साथ रहने के लिए भारत में रहने के लिए जोखिम के बीच फटा हुआ है, जिसे वो धीरे-धीरे प्यार करता है। इस फिल्म में शाहरुख खान गोपाल मयूर और उनके बेटों हरि और विक्रम के रूप में ट्रिपल भूमिका में नजर आ रहे हैं। गोपाल मयूर एक अरबपति व्यवसायी है। वो मयूर परिवार के मुखिया हैं जो एक धनी एन आर आई व्यवसायी परिवार है जो लंदन में पांच पीढ़ियों से रह रहा है। उसके दो बेटे हैं। बड़ा बेटा हरि एक पंजीकृत पायलट है जो अपने पुश्तैनी भारत के प्रति गहरा लगाव रखता है। अपना अधिकांश समय मिनी इंडिया में बिताता है। लंदन के बाहरी इलाके में गोपाल जो प्रतीत होता है कि भारत का प्रशंसक नहीं है और इस तथ्य से प्रभावित नहीं है कि उसका बेटा अपने पैतृक देश से इतना प्यार करता है। उसने अपने अंग्रेजी व्यापार भागीदारी से वादा किया कि हरि बात की बेटी से शादी करेगा जिसे लगता है कि उसे पसंद है। हरि हालांकि हरि एक अंग्रेजी महिला से शादी नहीं करना चाहता और अपने परिवार से शादी को रद्द करने के लिए विनती करता है, लेकिन कोई भी उसकी सुनता नहीं है। अपनी शादी के दिन वो अपने घर से भाग जाता है और भारत भागने के लिए एक विमान में सवार होता है। उसका विमान हिंद महासागर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे सभी के द्वारा मृत मान लिया जाता है। हरि हालांकि मुंबई में राख को धोता है, अभी भी जीवित है और बिजुरिया नाम की एक छोटी लड़की और उसकी बड़ी बहन कटारिया द्वारा पाया जाता है। कटारिया उसकी देखभाल करके और प्यार से उसकी देखभाल करके उसे स्वस्थ करती है। उनके ठीक होने के बाद हरि को पता चलता है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें आधिकारिक तौर पर मृत घोषित कर दिया गया है। एक बचाव अभियान के बाद उनके शरीर को खोजने में विफल रहा। वो कटारिया से शादी करके अपने प्यारे भारत में एक नया जीवन जीने के लिए इस अवसर का लाभ उठाते हैं, जिससे उसे प्यार हो जाता है। कटारिया जल्द ही हरी के बच्चे के साथ गर्भवती हो जाती है। खुशी लंबे समय तक नहीं रहती, क्योंकि दिवाली उत्सव के दौरान उनके घर में आग लग जाती है। हरी और कटारिया को घातक रूप से घायल कर दिया जाता है, जो दोनों अपने बेटे नंदू की डिलीवरी के बाद तुरंत मर जाते हैं। बिजुरिया ने नंदू को पालने के लिए अपनी शिक्षा का त्याग कर दिया। बार डांस के रूप में नौकरी करने से पहले उसने खिलने, खिलाने पिलाने के लिए, पैसे कमाने के लिए उन्होंने ऐसा काम करना शुरू कर दिया। आठ साल बाद गोपाल का छोटा बेटा विक्रम मयूर, जो भारत पर एक नकारात्मक दृष्टिकोण रखता है, अपने पिता के उत्तराधिकारी के रूप में अपने परिवार के उद्योग के अध्यक्ष और मौलिक के रूप में सफल हुआ है, जबकि यह खुलासा नहीं किया गया कि गोपाल के साथ क्या हुआ है, जिससे कभी नहीं दिखाया गया। फिल्म में फिर वो जल्द ही एक सफल और एक उद्योगपति बन जाता है। वकील मददगार बिजुरिया और कटारिया के पारिवारिक मित्र टेलीविज़न पर विक्रम का एक साक्षात्कार देखते हैं और उन्हें पता चलता है कि वो हरी का छोटा भाई और नंदू का चाचा है। वो बिजुरिया और नंदू दोनों को अपने साथ ले जाने के लिए उसे भारत लाने की साजिश रचते हैं। वो हरी के खिलाफ मामला दर्ज करा देते हैं, जिससे विक्रम को भ्रम की स्थिति में मुंबई आने के लिए मजबूर किया जाता है। विक्रम को पता चलता है कि उसका भाई विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। दो साल तक भारत में रहा, जिसके दौरान उसकी पत्नी के साथ उसकी वास्तविक मृत्यु से पहले उसकी शादी हो गई थी और उसका एक बेटा था। विक्रम का मानना है कि उस, उनके भाई का बेटा उनके पारिवारिक उद्योग की अगली पीढ़ी है और इसीलिए उन्हें वापस लंदन ले जाना चाहिए। बिजुरिया जो नंदू से बहुत प्यार करती है और उसके साथ भाग नहीं लेना चाहती, इस पर आपत्ति करता है। बिजुरिया को पता चलता है कि अगर विक्रम अदालत में जाता है तो वो हमेशा के लिए नंदू को खो देगी और इसीलिए वो रानी रानी देवी होने का नाटक करती है, जो नंदू की संरक्षक है। विक्रम उसके प्यार में पड़ जाता है और धीरे धीरे उससे प्यार करने लगता है, लेकिन एक दिन उसकी सच्चाई उसके सामने आ जाती है। विक्रम अपने भतीजे को तुरंत अपने साथ वापस ले जाने का फैसला करता है। भतीजा जो अपने नए चाचा से घृणा करता है और अपनी चाची को एक माँ की तरह प्यार करता है, इसका विरोध करता है, लेकिन विक्रम अडिग रहता है। बिजुरिया नंदी नंदू को विक्रम के साथ जाने के लिए मजबूर करती है। यह जानने के बाद कि नंदू स्कूल छोड़ देता है और बिजुरिया से शादी करने के लिए पैसे कमाने के लिए छोटे मोटे काम करता है। उसे जबरन एक गुंडे भीमा खलासी के साथ सोने के लिए ले जाया जाता है, जिस पर उसकी नज़र थी। जब विक्रम को इसके बारे में पता चलता है तो वो भीमा खलासी के बिजुरिया के साथ बलात्कार करने से ठीक पहले उसके ठिकाने पर आ जाता है। विक्रम गुंडे पर काबू पाता है और बिजुरिया को बचाता है। वो आश्वस्त है कि बिजुरिया अपने भतीजे के लिए सबसे अच्छे माता-पिता होंगे। विक्रम बिजुरिया से शादी करता है और उसे उसके भतीजे को अपने साथ वापस ले जाता है। तो दोस्तों, इस कहानी में किसने किस कैसा रोल किया उसके बारे में हम आपको परिचित कराते हैं। विक्रम मयूर, हरि मयूर, गोपाल मयूर के रूप में हैं शाहरुख खान, बिजुरिया के रूप में हैं सोनाली बेंद्रे और मास्टर मयूर यानी कि नंदू के रूप में हैं अरहान सिंह अभिनेता, किरण कुमार भीमा खलासी के रूप में हैं, सईद जाफरी वकील मददगारी के रूप में हैं, बेटर के रूप में हैं विवेक वासवानी, सुधीर दलवली डॉक्टर के रूप में हैं, राजेश्वरी सचदेव कटारिया के रूप में हैं, हिटमैन के रूप में मुश्ताक खान हैं, टीवी साक्षात्कार के रूप में हैं अंजू महेंद्रू, शशि किरानो, सुरेश भगवती, गुलशन बावरा, गुरबचन सिंह, अजय वाधवकर, श्रीचंद मखीजा, के के राजो, रमन वाधवना। अंग्रेजी Babu Desi Mem में कुल सात गाने हैं। नंबर एक, भरतपुर लुट गया, पूर्णिमा जी ने संगीत दिया है। नंबर दो, दीवाना मैं तेरा दीवाना, कुमार सानू और अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, हे बिजुरिया सन, उदित नारायण और अलका याग्निक, जाली मुखर्जी जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर चार, ना तेरे बिना, कविता कृष्णमूर्ति जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर पाँच, love me honey honey, Udit Narayan और पूर्णिमा जी ने आवाज़ दिया है। नंबर छः, कैसे मुखड़े से, आशा भोसले जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर सात, ढोल बाजे खुदम, विनोद राठौड़, अलका याग्निक जी ने अपनी आवाज़ दी है। English Babu Desi Mem ने भारत में 6.40 करोड़ यूएस चौरासी हज़ार और अन्य देशों में एक सौ पैंतीस हज़ार डॉलर उनचास पॉइंट इकसठ लाख की कमाई की, जो अपने तीन पॉइंट पचास करोड़ यूएस चार सौ साठ हज़ार बजट के मुकाबले दुनिया भर में कुल छः पॉइंट नवासी करोड़ यूएस नौ सौ हज़ार है। इसका विश्वव्यापी शुरुआती सप्ताह वन पॉइंट उनहत्तर करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार था और इसके पहले सप्ताह में पचास पॉइंट बत्तीस करोड़ यूएस छः पॉइंट छः मिलियन की कमाई की थी। ये दुनिया भर में उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। अगर दोस्तों भारत में इसके कलेक्शन की बात की जाए तो फिल्म ने शुक्रवार 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को 145 स्क्रीनों पर शुरुआत की और अपने शुरुआती दिन में इकतीस लाख यूएस इकतालीस हज़ार की कमाई की।
इसने अपने शुरुआती सप्ताह में एक करोड़ यूएस एक सौ तीस हज़ार की शुद्ध कमाई की और इसका पहला सप्ताह वन पॉइंट एक सौ चौंसठ करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार का था। फिल्म ने कुल तीन पॉइंट अठहत्तर करोड़ यूएस पाँच सौ हज़ार की कमाई की और बॉक्स ऑफिस इंडिया द्वारा इसे फ्लॉप घोषित कर दिया गया था। और प्रवासी की बात की जाए तो इनसे भारत के बाहर एक सौ पैंतीस हज़ार उनचास पॉइंट इकसठ लाख कमाए। विदेशों में ये उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। चाहत मूवी, इस फिल्म को निर्देशित किया है महेश भट्ट द्वारा। उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक संगीतमय फिल्म है। इस फिल्म के कलाकार शाहरुख खान, पूजा भट्ट, नसीरुद्दीन शाह, राम्या कृष्णन और अनुपम खेर हैं। शाहरुख खान ने अक्टूबर 2013 में रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के बैनर तले महेश भट्ट ने इस फिल्म को अधिकार हासिल किए। फिल्म को 2009 में प्रेम रोगी के रूप में उड़िया में दोबारा बनाया गया था। रूप सिंह राठौर अपने पिता की तरह ही राजस्थान में एक गायक है जो अब बीमार है और उन्हें बॉम्बे में तत्काल चिकित्सा देखभाल की आवश्यकता है। एक दिन जब वो अजय नारंग के होटल में गा रहा होता है, अजय की बहन रेशमा के रूप में उससे प्यार हो जाता है। रेशमा एक बिगड़ैल लड़की है और अजय उसकी आखिरी ख्वाहिश देखता है। दुर्भाग्य से रूप को पूजा नाम की एक नर्स से प्यार हो जाता है। इस बीच रेशमा रूप पर मोहित हो जाती है और अपने भाई से उसे अपने होटल में गाने के लिए फिर से बुलाने के लिए कहती है। लेकिन जब वो देखती है कि सभी लड़कियां रूप की चापलूसी कर रही हैं तो वो बहुत क्रोधित हो जाती है और उससे कहती है कि वो उस अभी उसके लिए ही गाएं। हालांकि रूप इस प्रस्ताव का लेने के बजाय प्रतिद्वंदी पटेल के लिए एक काम करना पसंद करता है। अपनी बहन को हर कीमत पर खुश रखने का अजय का जुनून चलन में आता है और पटेल को उसके द्वारा बेरहमी से पीटा जाता है जब तक कि वो रूप को उसके होटल से बाहर निकालने के लिए सहमत नहीं हो जाता। अपने पिता के ऑपरेशन के लिए पैसे की सख्त ज़रूरत के कारण रूप के पास रेशमा से सहमत होने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। रूप ने पूजा से ब्रेकअप कर लिया है। उनके पिता का ऑपरेशन सफल होता है लेकिन उनके पिता उनकी स्थिति से दुखी होते हैं और बॉम्बे छोड़ने का फैसला करते हैं। रूप बाद में अपने पिता और पूजा के साथ खुद बॉम्बे छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब रेशमा आत्महत्या करने की कोशिश करती है तो उसकी योजना बाधित हो जाती है। फिर भी पूजा और रूप की शादी हो जाती है। घटनाओं में ऐसे मोड़ से निराशा रेशमा और उसका भाई अजय उनके जीवन को दयनीय बनाने के लिए कई योजनाएं बनाते हैं। वो रूप के पिता को अपने पैरों पर रूप के साथ फांसी पर रखता है। पूजा के साथ साथ और रूप से पूजा और उसके पिता को बचाने के लिए कहता है। रूप के पिता ने रूप को लात मारी, खुद को बलिदान कर दिया ताकि वो पूजा को बचा सके। रूप अजय की पार्टी में दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, जहां पूजा को भी बांधा जाता है। लड़ाई के दौरान रेशमा पूजा को लेकर आती है और पूजा को जान से मारने की धमकी देती है कि अगर आप अपने रूप अपने भाई से लड़ना बंद नहीं करोगे तो अजय के रूप में गोली मारने की कोशिश की, लेकिन पूजा जो उसे देखता है रूप को धक्का देता है और रेशमा को गोली मार दी जाती है और मार दिया जाता है। नारंग हैरान रह जाते हैं और कैटोनिक अवस्था, जबकि रूप और पूजा बच जाते हैं। English Babu Desi Mem में शाहरुख खान की भूमिका बहुत अच्छी रही और अपना योगदान बहुत अच्छा दिया और अपने अभिनय के लिए ये आज भी देश में और विदेशों में भी जाने जाते हैं। तो सब जानते हैं इनके विषय में, इनका जीवन और इनके बारे में। शाहरुख खान हिंदी फिल्मों के अभिनेता होने के साथ साथ निर्माता और टेलीविज़न पर्सनालिटी भी है। उन्हें लोग प्यार से बॉलीवुड का बादशाह, king of Bollywood, king Khan और किंग ऑफ रोमांस भी कहते हैं। वे लगभग सभी शैलियों की फिल्मों रोमांस, ड्रामा, कॉमेडी, एक्शन में काम कर चुके हैं। लॉस एंजलिस टाइम्स ने उन्हें दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार बताया है। उनके प्रशंसकों की संख्या भारत के साथ साथ विदेशों में भी बहुत ज़्यादा है। 2014 में एक रिपोर्ट के अनुसार शाहरुख खान दुनिया के दूसरे सबसे अमीर एक्टर हैं। उनके खाते में 14 फिल्म फेयर अवार्ड्स, लंदन के मैडम तुसाद संग्रहालय में उनकी वैक्स की मूर्ति की स्थापित है। शाहरुख खान का जन्म दिल्ली दिल्ली में हुआ था। उनके पिता का नाम मीर ताज मोहम्मद खान है। उनके पिता पेशावर, पाकिस्तान से थे। उनकी मां का नाम लतीफ़ फातिमा है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम शहनाज लाला रुख है और वह भी लाला रुख शाहरुख खान के साथ मुंबई में रहती हैं। शाहरुख ने एक बार ट्विटर पर जानकारी देते हुए बताया कि उनके पिता पठानी और मां हैदराबादी हैं। शाहरुख खान की पढ़ाई की बात की जाए तो शाहरुख खान की शुरुआती पढ़ाई सेंट कोलंबस स्कूल दिल्ली से हुई थी। उन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के लिए हंसराज कॉलेज ज्वाइन कर लिया था, लेकिन उनका ज़्यादातर समय दिल्ली थिएटर एक्शन ग्रुप में बीता था, जहां से उन्होंने थिएटर निर्देशक बैरी जान के साथ सानिध्य में अभिनय के गुरु सीखे। इसके बाद उन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया में जनसंचार में स्नातकोत्तर की पढ़ाई शुरू की तो लेकिन अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने ये छोड़ दिया।
शाहरुख खान एक ऐसे अभिनेता रहे जिनके प्रशंसक हर उम्र और हर वर्ग के लोग हैं, खासकर लड़कियां उनकी काफ़ी दीवानी हैं। लेकिन बावजूद उनके शाहरुख खान का किसी के साथ अफेयर या प्रेम संबंध नहीं रहा। वे अपनी पत्नी के लिए हमेशा वफादार रहे और अपने परिवार से बेहद प्यार करते हैं। शाहरुख खान ने गौरी से शादी की, जो हिंदी हिंदू पंजाबी परिवार से आती हैं। उनके तीन बच्चे हैं, आर्यन, सुहाना और अबराम। फिल्म इंडस्ट्री में उन्हें सबसे अच्छा पिता भी माना जाता है, क्योंकि वे अपने बच्चों से बेहद प्यार करते हैं और उनके साथ अच्छा समय बिता जाता है और अपना समय बिताते हैं। जाने शाहरुख खान की सबसे ज़्यादा पसंदीदा फिल्में कौन सी हैं। शाहरुख खान के करियर की शुरुआत टेलीविज़न से हुई थी। दिल, दरिया, फौजी, सर्कस जैसे सीरियल्स से उन्होंने अपनी पहचान बनाई। उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म दीवाना से हुई थी, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिला था। उस समय यह फिल्म सुपरहिट हुई। इसी फिल्म ने शाहरुख खान को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में स्थापित किया। इसके बाद शाहरुख खान ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वे लगातार सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते गए। धीरे धीरे वे आलोचकों के साथ साथ जनता की पसंद बन गए और लड़कियों के बीच तो काफ़ी प्रसिद्ध हो गए। तो दोस्तों, इनकी फिल्मों के बारे में जानते हैं, इनकी कौन-कौन सी फिल्में प्रसिद्ध फिल्में हैं। दीवाना, बाजीगर, डर, कभी हाँ कभी ना, करण अर्जुन, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, चाहत, कोयला, यस बॉस, परदेश, दिल तो पागल है, दिल से, कुछ कुछ होता है, जोश, मोहब्बतें, कभी खुशी कभी गम, देवदास, कल हो ना हो, मैं हूं ना, वीर ज़ारा, डॉन, चक दे इंडिया, ओम शांति ओम, रब ने बना दी जोड़ी, Maya name, my name is Khan, Ra.One, Don two, Jab Tak Hai Jaan, Chennai Express, happy new year जैसी प्रसिद्ध फिल्मों में शाहरुख खान ने अपनी एक्टिंग एक्टिंग का लोहा मनवाया है। सोनाली बेंद्रे ने भारतीय फिल्म जगत में अपने बेहतरीन अभिनय से सभी भारतीयों के दिल में राज किया है। उन्होंने अपने काबिलियत के कारण बॉलीवुड में एक अलग पहचान बनाई है। तो इनका नाम है सोनाली बेंद्रे। इनके पति का नाम है गोल्डी बहल और इनकी जन्मतिथि है एक जनवरी 1975, जन्म स्थान मुंबई, धर्म हिंदू। पहली फिल्म इनकी थी आग और आखिरी फिल्म थी once upon a time in Mumbai दोबारा 2013 में। सोनाली बेंद्रे का जन्म और प्रारंभिक जीवन के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। सोनाली बेंद्रे का जन्म 1 जनवरी 1975 को महाराष्ट्र के मुंबई शहर में एक हिंदू परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम जीत बेंद्रे है, जो एक सरकारी नौकरी करते थे। इनकी माता का नाम रूसी बेंद्रे है, जो एक गृहिणी हैं। सोनाली जी के परिवार में कुल पाँच सदस्य हैं, जिनमें उनके माता-पिता और दो भाई हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में सोनाली की मुलाकात गोल्डी बहल से फ़िल्म नाराज़ के सेट पर हुई। इसके बाद करीब आठ सालों तक इन्होंने एक दूसरे को डेट किया और 12 नवंबर 2002 में सोनाली ने गोल्डी बहल से विवाह कर लिया। इनका एक बेटा है जिसका नाम रणवीर रणवीर बहल है। तो दोस्तों, सोनाली बेंद्रे की शिक्षा के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो सोनाली बेंद्रे ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा बेंगलुरु के केंद्रीय विद्यालय मल्लेरम की। इसके बाद सोनाली ने आगे की पढ़ाई Holy Cross Convent High School Mumbai और बेलम गर्ल्स स्कूल देहरादून से पूरी की। फिर सोनाली बेंद्रे ने मुंबई के रामनारायण रुइया कॉलेज से अपना एजुकेशन पूरा किया। तो दोस्तों, सोने, सोनाली बेंद्रे के करियर की बात की जाए तो सोनाली बेंद्रे ने अपने करियर की शुरुआत एक मॉडल के रूप में की थी। मॉडलिंग के दौरान ही सोनाली को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पहली फ़िल्म ऑफ़र की गई थी और इनकी पहली फ़िल्म का नाम आग था। इस फ़िल्म में गोविंदा और शिल्पा शेट्टी ने भी काम किया था। इस फ़िल्म में सोनाली बेंद्रे के अभिनय की खूब प्रशंसा हुई थी, जिसके लिए इन्हें new fame of the year, Filmfare और fast screen most promising newcomer पुरस्कार भी मिला था। शुरुआत के सोनाली का काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था, परंतु अपने अच्छे अभिनय के कारण वर्ष उन्नीस सौ छियानवे की आई दिल जले फ़िल्म में उन्हें पूरे देश में मशहूर कर दिया। इस फ़िल्म में अजय देवगन इनके दो स्टार थे। इसके साथ इन्होंने कादर खान, सुनील शेट्टी, शक्ति कपूर के साथ भाई उन्नीस सौ सत्तानवे में, आमिर खान के साथ सरफरोश जक, शाहरुख खान, काजोल, जूही चावला के साथ डुप्लीकेट कधाल कलर धीमन तमिल, सलमान खान, करिश्मा कपूर और सैफ अली खान के साथ हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में, तेरा ते तेरा मेरा साथ रहे 2001 और अनाहत 2003 जैसे फ़िल्मों में काम किया है। सोनाली बेंद्रे ने बॉलीवुड के चारों खान अभिनेता सलमान खान, आमिर खान, शाहरुख खान, सैफ अली खान के साथ काम किया है। इसके साथ ही इन्होंने अन्य स्टार अक्षय कुमार और साउथ के प्रसिद्ध स्टार चिरंजीवी के साथ भी काम किया है। जब 1 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को माइकल जैक्सन भारत आए थे तो सोनाली बेंद्रे ने उनकी बखूबी स्वागत किया था। सोनाली बेंद्रे जी को अभिनय के क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए पद्मश्री और पद्म पुरस्कार भी भारत सरकार द्वारा दिया जा चुका है। तो सोनाली बेंद्रे ने एक ट्विटर के माध्यम से खुद को कैंसर होने की जानकारी दी। सोनाली बेंद्रे को हाई ग्रेड कैंसर हो गया था, जो शरीर के अन्य भागों से भी फैल हो गया था। जब यह हो रहा था तब इन्हें इसका पता भी नहीं चला। उन्होंने अभी एक छोटे से सिरदर्द की जांच करवाई, जिसके बाद इस बीमारी का खुलासा हुआ। वाकई कैंसर एक बहुत खतरनाक बीमारी है, जिससे लड़ने के लिए हिम्मत और साहस की बहुत ज़रूरत होती है। हम सोनाली बेंद्रे जी के जल्द ठीक होने की आशा करते हैं।
English Babu Desi Mem में किरण कुमार ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो दोस्तों, इनके बारे में जानने की हम कोशिश करते हैं। तो चलो दोस्तों, इनके बारे में हम जानने का प्रयास कर रहे हैं। किरण कुमार का जन्म 20 अक्टूबर 1945 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। किरण एक कश्मीरी पंडित परिवार से हैं। उनके पिता का नाम जीवन कुमार है। उनकी माँ के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। उनकी दो बहनें हैं और एक भाई है। उनके भाई का नाम भूषण जीवन और बहनों के नाम निक्की जीवन, रिक्की उग्रा हैं। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई इंदौर के एक बोर्डिंग स्कूल से की है। उसके बाद उन्होंने मुंबई के बांद्रा में आरडी नेशनल कॉलेज में दाखिला लिया और बाद में पुणे में film and television industry of India में दाखिला लिया। किरण कुमार एक भारतीय थिएटर अभिनेता हैं जो हिंदी, राजस्थानी, गुजराती फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत हिंदी टीवी जगत से की है। उनकी कुछ प्रसिद्ध टीवी सीरियल हैं धर्म युद्ध, शपथ, अंधी, आर्यमान, एहसास, घुटन, मंजिल, मर्यादा, कर्ण द डिटेक्टिव, मिली, वैदेही, विरासत, संयुक्त वारसी जैसी कुछ उनकी प्रसिद्ध फिल्में हैं। प्यार किया तो डरना क्या, इंस्पेक्टर, खुदा गवाह, अपराधी, ब्रदर्स बॉबी जासूस, Akashvani with love Delhi, lock, Kargil, कियो किल माई जथ नहीं, बोल्ट जीवनदाता। हाल ही में उनकी एक न्यूज आई कि वे कोरोना पॉजिटिव हो गई हैं और वे अपने घर में ही खुश कुछ दिनों के लिए क्वारंटाइन हैं। उन्होंने पिछले दस दिनों से खुद को अपने घर में क्वारंटाइन रखा है और इस खबर की पुष्टि उन्होंने खुद की है। तो दोस्तों, किरण कुमार की शादी गुजराती एक्ट्रेस सुषमा शर्मा से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटा का नाम शौर्य कुमार और जो वह एक अभिनेता हैं, उनकी बेटी का नाम विकास कुमार है। English Babu Desi Mem में राजेश्वरी सचदेव एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस हैं जो कि अपने अभिनय को बखूबी निभाया है, जो कि हिंदी सिनेमा में सक्रिय हैं। अगर इनके निजी जीवन की बात की जाए तो राजेश्वरी सचदेव का जन्म 2 मार्च मुंबई में एक पंजाबी परिवार में हुआ था। राजेश्वरी की शादी टीवी फिल्म अभिनेता वरुण बडोला से हुई है। तो इनके करियर की बात है तो हम इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। राजेश्वरी नर अपने करियर की मराठी सिनेमा की हैं। इसके बाद उनकी पहली फिल्म श्याम बेनेगल निर्देशित सूरज का सातवां घोड़ा थी। यह फिल्म काफ़ी बड़ी हिट साबित हुई थी। इसके बाद वो सरदारी बेगम, शमर हरी भरी, Netaji Subhash Chandra Bose the forgotten hero जैसी फिल्मों में नजर आई हैं। बॉलीवुड के अलावा वो Hollywood film Little Buddha, Tales of Kamasutra में भी दिखाई दी हैं। प्रवीण निश्चल ने अपने करियर की फ़िल्म में जो काम किया है, वो बखूबी निभाया है। इन्होंने English Babu Desi Mem film में बखूबी इस फ़िल्म को निर्देशित किया है। इनके निर्देशन और लेखन हैं। उन्होंने पिक्चर फ़िल्में, टीवी सीरियल और टीवी विज्ञापन बनाए हैं। वो अभिनेता नवीन निश्चल के छोटे भाई हैं। इनका जन्म दिल्ली, भारत में हुआ था। ये भारतीय हैं। इनका सक्रिय वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर से इन्होंने फिल्मी कैरियर में काम करना शुरू किया है। तो दोस्तों, इनके जीवन के बारे में हम जानने का प्रयास करते हैं। प्रवीण निश्चल का जन्म दिल्ली में हुआ था और उनकी प्रारंभिक शिक्षा कलकत्ता के पार्क इंग्लिश स्कूल में हुई थी, जिसमें कक्षा आठ से उन्होंने वर्ष के सबसे उत्कृष्ट छात्र के स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था। अपने प्रारंभिक वर्षों से वो अभिनय और वाद विवाद में मंच पर बहुत सक्रिय थे, जिसमें उन्होंने कई पुरस्कार जीते। आठ के बाद वे दिल्ली स्कूल चले गए और Delhi public school Mathura road में अपनी स्कूल, स्कूली शिक्षा पूरी की, जहां उन्हें वाद विवाद में कई पुरस्कार मिले और उन्होंने स्कूल के वार्षिक दिवस समारोह में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर द्वारा सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार भी दिया गया था। जाकिर हुसैन ने उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से बीएससी से स्नातक किया है। फिर उन्होंने हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में छात्र दर्शन में एमए में प्रवेश लिया, लेकिन इसे आधा ही छोड़ दिया और फ़िल्मों में काम करने के लिए मुंबई आ गए और अपने भाई नवीन निश्चल के साथ शामिल हो गए, जो उस समय पहली बॉलीवुड फ़िल्म सावन भादों में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। तो दोस्तों, इनके करियर की भी हम जानकारी आपको बता देते हैं। तो प्रवीण ने अपने करियर की शुरुआत मोहन सहगल के मुख्य सहायक निर्देशक के रूप में फ़िल्म सावन भादों की जोड़ी नवीन निश्चल और रेखा ने अभिनय किया था। उन्होंने मोहन सहगल को प्रोडक्शन में भी मदद की और कई सालों तक अपने भाई नवीन के लिए बिजनेस सेट रहे। उन्होंने नवीन, रेखा, रीना राय, अमजद खान, प्रेम चोपड़ा आदि अभिनीत फ़िल्म जान से प्यार में एक निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू किया, जिसमें आर डी बर्मन का संगीत था। फ़िल्म की शुरुआत आशा भोसले द्वारा दिए गए थे। दो गानों की रिकॉर्डिंग से हुई थी। ये भारतीय भावनाओं के साथ अंतर्राष्ट्रीय जेम्स बॉन्ड बार्ड की तर्ज पर था। अपने समय की सबसे महँगी फ़िल्म। इस फ़िल्म का विशेष प्रभावी आपजी स्टूडियो लॉस एंजल्स के जॉन डिक्स्टा द्वारा दिया जाना था, जिन्होंने जॉर्ज लुकास के साथ साझेदारी में महाकाव्य फ़िल्म स्टार वार्स बनाई थी। इसको लेकर कई तरह की चर्चाएँ भी हुई। प्रवीण ने फ़िल्म की सात रीलों की शूटिंग की, लेकिन दुर्भाग्य से निर्माता द्वारा फ़िल्म को छोड़ दिया।
गया क्योंकि वो वित्तीय कठिनाइयों में भाग गया था। एक ऐसी प्रकृति की थे जिन्होंने दुर्भाग्य से फ़िल्म को किसी अन्य प्रोडक्शन हाउस द्वारा अपने हाथ में लेने की अनुमति नहीं ली। इसी शुरुआती झटके के बाद प्रवीण ने शरत चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित बंगाली ऐतिहासिक क्लासिक श्रीकांत के चार खंडों के अधिकार के लिए उन्होंने दूरदर्शन के लिए प्रायोजित टीवी सीरियल में पहले दो खंड बनाए, जिसे श्रीकांत कहा जाता है, जिसमें फारूक शेख, सुजाता मेहता, प्रियदर्शनी, भारत भूषण आदि शामिल हैं। ये अली द्वारा, अली रजा द्वारा लिखा गया था, जयदेव द्वारा संगीत था और मनमोहन शेट्टी के साथ संयुक्त रूप से निर्मित किया गया था और प्रदीप उप्पुरु। यह सीरियल आधे घंटे के 18 एपिसोड का था और पूरी तरह से फ़िल्म पर शूट किया गया था। सीरियल था। यह एक बड़ी सफलता थी कि इसे बड़ी आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। यह बीबीसी के चैनल वन और टू पर प्रदर्शित होने वाला अब तक पहला एशियाई धारावाहिक था। उपरोक्त धारावाहिक के कुछ हिस्सों का उपयोग करते हुए प्रवीण ने कुछ और शूट किए। एक फीचर फ़िल्म राजलक्ष्मी बनाई गई। इसमें मिस्टर एफ़ सी मेहरा को मुख्य रूप से विदेशी बाजारों के लिए बेचा गया था। धारावाहिक की सफलता के बाद दूरदर्शन ने तब तक प्रवीण को क्लासिक उपन्यास के तीसरे खंड में काम करने के लिए आमंत्रित किया और फिर आधे घंटे के 24 एपिसोड में श्रीकांत बनाने के लिए कमीशन दिया। फारूक शेख ने फिर श्रीकांत की भूमिका निभाई और उनके साथ कलाकारों में शामिल हुए इरफान खान, मृणाल कुलकर्णी, रविंद्र मनकानी, ए के हंगल आदि। इसके द्वारा प्रवीण ने शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, रशीद जाफरी आदि अभिनीत एक feature film English Babu Desi Mem का निर्माण और निर्देशन पूरा किया। उन्होंने 90 मिनट की एक टीवी फ़िल्म जहाँ प्यार मिले का निर्माण, लेखन और निर्देशन किया। अवधि चैनल पर नौ पर कार्यक्रम निर्देशन की कटौती के लिए 2002 में मनमोहन शेट्टी की कंपनी एड ब्लैस शामिल है और एंटरटेनमेंट वन ऑफ़ नाम के एक फ़िल्म प्रोडक्शन डिविजनल शुरू किया। कंपनी ने लगभग 20 फीचर फ़िल्मों को वित्त पोषित और सह-पोषित किया। कंपनी की ओर से रिलीज़ होने वाली पहली फ़िल्म 2003 में गंगा जल थी, जिसमें प्रवीण ने प्रकाश झा के साथ निर्माता और पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। 2007 में प्रवीण ने एडलैब्स, जो रिलायंस एडलैब्स बन गया, को छोड़ दिया और राम गोपाल वर्मा के साथ पार्टनर बन गए हैं। दोनों ने मिलकर फ़िल्म तीनों फ़िल्मों का निर्माण किया। इसमें पहले अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन और ऐश्वर्या राय अभिनीत सरकार राज थी। इसके बाद कनेक्ट और फूंक दी 2009 में वो अलग हो गए थे, जिसके बाद वो प्रवीण ने दो पार्टनर्स निवास और रयान सुआरेस के साथ एक विज्ञापन film company White Onion Films शुरू की और कई टीवी विज्ञापनों का निर्माण किया। प्रवीण एक पिक्चर फ़िल्म का निर्माण कर रहे हैं। फ़िल्म की स्क्रिप्ट उन्होंने लिखी है। प्रवीण को एक लाइन प्रोडक्शन कंपनी भी है, जो फीचर फ़िल्मों, टीवी विज्ञापनों, फोटो शूट आदि के लिए लाइन प्रोडक्शन, कास्ट रिपोर्टिंग और अकाउंटिंग करती है। अंग्रेजी Babu Desi Mem भारतीय हिंदी भाषा की उन्नीस सौ छियानवे की एक रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है, जिसमें शाहरुख खान और सोनाली बेंद्रे ने अभिनय किया है। यह शिथिल रूप से अमेरिकी romantic comedy It Started in Naples 1960 पर आधारित है। इस फ़िल्म के अधिकार अब शाहरुख खान की रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के पास हैं। तो दोस्तों, इस मूवी को निर्देशित किया है प्रवीण निस्लो ने, इसे लिखा है जीएम अयाज अली रजा ने और इस फ़िल्म को निर्मित किया है प्रवीण निस्लो ने और इसे अभिनीत किया है शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, छायांकन किया है रविकांत रेड्डी और संपादित किया है बी एन मायकरी ने और इस फ़िल्म में संगीत दिया है निखिल विनय जी ने और उत्पादन कंपनी है मुंबई और वितरित किया है दासा फ़िल्में और यह मूवी रिलीज हुई थी 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। इसकी कार्यकारी समय है एक सौ छप्पन मिनट। देश भाष भारत, भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात की जाए तो 3.5 करोड़ 2020 में 16 करोड़ या यूएस 2.1 मिलियन के बराबर है। अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो छः पॉइंट नवासी करोड़ 2020 में यानी कि 32 करोड़ या यूएस 4.2 मिलियन के बराबर है। तो कहानी दोस्तों शुरू होती है विक्रम मयूर एक अमीर भारतीय इंग्लैंड में पैदा हुआ और पला बढ़ा। अपने दिवंगत भाई हरि के आठ वर्षीय बेटे नंदलाल यानी कि नंदू को उसकी देखभाल करने वाली चाची बिजुरिया द्वारा पाले जाने के लिए घर लौटता है। विक्रम को एक दुविधा का सामना करना पड़ता है जब वह नंदू को अपने परिवार के व्यवसाय को सीखने के लिए वापस इंग्लैंड ले जाने या बिजुरिया के साथ रहने के लिए भारत में रहने के लिए जोखिम के बीच फटा हुआ है, जिसे वो धीरे-धीरे प्यार करता है। इस फिल्म में शाहरुख खान गोपाल मयूर और उनके बेटों हरि और विक्रम के रूप में ट्रिपल भूमिका में नजर आ रहे हैं। गोपाल मयूर एक अरबपति व्यवसायी है। वो मयूर परिवार के मुखिया हैं, जो एक धनी एनआरआई व्यवसायी परिवार है जो लंदन में पांच पीढ़ियों से रह रहा है। उसके दो बेटे हैं। बड़ा बेटा हरि एक पंजीकृत पायलट है जो अपने पुश्तैनी भारत के प्रति गहरा लगाव रखता है, अपना अधिकांश समय मिनी इंडिया में बिताता है। लंदन के बाहरी इलाके में गोपाल जो प्रतीत होता है कि भारत का प्रशंसक नहीं है और इस तथ्य से प्रभावित नहीं है कि उसका बेटा अपने पैतृक देश से इतना प्यार करता है। उसने अपने अंग्रेजी व्यापार भागीदारी से वादा किया कि हरि बात की बेटी से शादी करेगा, जिसे लगता है कि उसे पसंद है। हरी हालांकि हरी एक अंग्रेजी महिला से शादी नहीं करना चाहता और अपने परिवार से शादी को रद्द करने के लिए विनती करता है, लेकिन कोई भी उसकी सुनता नहीं है। अपनी शादी के दिन वो अपने घर से भाग जाता है और भारत भागने के लिए एक विमान में सवार होता है। उसका विमान हिंद महासागर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे सभी के द्वारा मृत मान लिया जाता है। हरी हालांकि मुंबई में राख को धोता है, अभी भी जीवित है और बिजुरिया नाम की एक छोटी लड़की और उसकी बड़ी बहन कटारिया द्वारा पाया जाता है। कटारिया उसकी देखभाल करके और प्यार से उसकी देखभाल करके उसे स्वस्थ करती है। उनके ठीक होने के बाद हरी को पता चलता है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें आधिकारिक तौर पर मृत घोषित कर दिया गया है। एक बचाव अभियान के बाद उनके शरीर को खोजने में विफल रहा। वो कटारिया से शादी करके अपने प्यारे भारत में एक नया जीवन जीने के लिए इस अवसर का लाभ उठाते हैं, जिससे उसे प्यार हो जाता है। कटारिया जल्द ही हरी के बच्चे के साथ गर्भवती हो जाती है। खुशी लंबे समय तक नहीं रहती, क्योंकि दिवाली उत्सव के दौरान उनके घर में आग लग जाती है। हरी और कटारिया को घातक रूप से घायल कर दिया जाता है, जो दोनों अपने बेटे नंदू की डिलीवरी के बाद तुरंत मर जाते हैं। बिजुरिया ने नंदू को पालने के लिए अपनी शिक्षा का त्याग कर दिया। बार डांस के रूप में नौकरी करने से पहले उसने खिलने, खिलाने पिलाने के लिए, पैसे कमाने के लिए उन्होंने ऐसा काम करना शुरू कर दिया। आठ साल बाद गोपाल का छोटा बेटा विक्रम मयूर, जो भारत पर एक नकारात्मक दृष्टिकोण रखता है, अपने पिता के उत्तराधिकारी के रूप में अपने परिवार के उद्योग के अध्यक्ष और मौलिक के रूप में सफल हुआ है, जबकि यह खुलासा नहीं किया गया कि गोपाल के साथ क्या हुआ है, जिससे कभी नहीं दिखाया गया। फिल्म में फिर वो जल्द ही एक सफल और एक उद्योगपति बन जाता है। वकील मददगार बिजुरिया और कटारिया के पारिवारिक मित्र टेलीविज़न पर विक्रम का एक साक्षात्कार देखते हैं और उन्हें पता चलता है कि वो हरी का छोटा भाई और नंदू का चाचा है। वो बिजुरिया और नंदू दोनों को अपने साथ ले जाने के लिए उसे भारत लाने की साजिश रचते हैं। वो हरी के खिलाफ मामला दर्ज करा देते हैं, जिससे विक्रम को भ्रम की स्थिति में मुंबई आने के लिए मजबूर किया जाता है। विक्रम को पता चलता है कि उसका भाई विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। दो साल तक भारत में रहा, जिसके दौरान उसकी पत्नी के साथ उसकी वास्तविक मृत्यु से पहले उसकी शादी हो गई।
थी और उसका एक बेटा था। विक्रम का मानना है कि उस, उनके भाई का बेटा उनके पारिवारिक उद्योग की अगली पीढ़ी है और इसीलिए उन्हें वापस लंदन ले जाना चाहिए। बिजुरिया जो नंदू से बहुत प्यार करती है और उसके साथ भाग नहीं लेना चाहती, इस पर आपत्ति करता है। बिजुरिया को पता चलता है कि अगर विक्रम अदालत में जाता है तो वो हमेशा के लिए नंदू को खो देगी और इसीलिए वो रानी रानी देवी होने का नाटक करती है, जो नंदू की संरक्षक है। विक्रम उसके प्यार में पड़ जाता है और धीरे धीरे उससे प्यार करने लगता है, लेकिन एक दिन उसकी सच्चाई उसके सामने आ जाती है। विक्रम अपने भतीजे को तुरंत अपने साथ वापस ले जाने का फैसला करता है। भतीजा जो अपने नए चाचा से घृणा करता है और अपनी चाची को एक माँ की तरह प्यार करता है, इसका विरोध करता है, लेकिन विक्रम अडिग रहता है। बिजुरिया नंदी नंदू को विक्रम के साथ जाने के लिए मजबूर करती है। यह जानने के बाद कि नंदू स्कूल छोड़ देता है और बिजुरिया से शादी करने के लिए पैसे कमाने के लिए छोटे मोटे काम करता है। उसे जबरन एक गुंडे भीमा खलासी के साथ सोने के लिए ले जाया जाता है, जिस पर उसकी नज़र थी। जब विक्रम को इसके बारे में पता चलता है तो वो भीमा खलासी के बिजुरिया के साथ बलात्कार करने से ठीक पहले उसके ठिकाने पर आ जाता है। विक्रम गुंडे पर काबू पाता है और बिजुरिया को बचाता है। वो आश्वस्त है कि बिजुरिया अपने भतीजे के लिए सबसे अच्छे माता पिता होंगे। विक्रम बिजुरिया से शादी करता है और उसे उसके भतीजे को अपने साथ वापस ले जाता है। तो दोस्तों, इस कहानी में किसने किस कैसा रोल किया उसके बारे में हम आपको परिचित कराते हैं। विक्रम मयूर, हरि मयूर, गोपाल मयूर के रूप में है शाहरुख खान, बिजुरिया के रूप में है सोनाली बेंद्रे और मास्टर मयूर यानी कि नंदू के रूप में है अरहान सिंह अभिनेता, किरण कुमार भीमा खलासी के रूप में है, सईद जाफरी वकील मददगारी के रूप में है, बेटर के रूप में है विवेक वासवानी, सुधीर दलवली डॉक्टर के रूप में है, राजेश्वरी सचदेव कटारिया के रूप में है, हिटमैन के रूप में मुश्ताक खान है, टीवी साक्षात्कार के रूप में है अंजू महेंद्रू, शशि किरानो, सुरेश भगवती, गुलशन बावरा, गुरबचन सिंह, अजय वाधवकर, श्रीचंद मखीजा, के के राजो, रमन वाधवना। अंग्रेजी Babu Desi Mem में कुल सात गाने हैं। नंबर एक, भरतपुर लुट गया, पूर्णिमा जी ने संगीत दिया है। नंबर दो, दीवाना मैं तेरा दीवाना, कुमार सानू और अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, हे बिजुरिया सन, उदित नारायण और अलका याग्निक, जाली मुखर्जी जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर चार, ना तेरे बिना, कविता कृष्णमूर्ति जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर पाँच, Love me honey honey Udit Narayan और पूर्णिमा जी ने आवाज़ दिया है। नंबर छः, कैसे मुखड़े से आशा भोसले जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर सात, ढोल बाजे खुदम विनोद राठौड़, अलका याग्निक जी ने अपनी आवाज़ दी है। English Babu Desi Mem ने भारत में 6.40 करोड़ यूएस चौरासी हज़ार और अन्य देशों में एक सौ पैंतीस हज़ार डॉलर उनचास पॉइंट इकसठ लाख की कमाई की, जो अपने तीन पॉइंट पचास करोड़ यूएस चार सौ साठ हज़ार बजट के मुकाबले दुनिया भर में कुल छः पॉइंट नवासी करोड़ यूएस नौ सौ हज़ार है। इसका विश्वव्यापी शुरुआती सप्ताह वन पॉइंट उनहत्तर करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार था और इसके पहले सप्ताह में पचास पॉइंट बत्तीस करोड़ यूएस छः पॉइंट छः मिलियन की कमाई की थी। ये दुनिया भर में उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। अगर दोस्तों भारत में इसके कलेक्शन की बात की जाए तो फिल्म ने शुक्रवार 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को 145 स्क्रीनों पर शुरुआत की और अपने शुरुआती दिन में इकतीस लाख यूएस इकतालीस हज़ार की कमाई की। इसने अपने शुरुआती सप्ताह में एक करोड़ यूएस एक सौ तीस हज़ार की शुद्ध कमाई की और इसका पहला सप्ताह वन पॉइंट एक सौ चौंसठ करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार का था। फिल्म ने कुल तीन पॉइंट अठहत्तर करोड़ यूएस पाँच सौ हज़ार की कमाई की और बॉक्स ऑफिस इंडिया द्वारा इसे फ्लॉप घोषित कर दिया गया था। और प्रवासी की बात की जाए तो इनसे भारत के बाहर एक सौ पैंतीस हज़ार उनचास पॉइंट इकसठ लाख कमाए। विदेशों में ये उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। चाहत मूवी, इस फिल्म को निर्देशित किया है महेश भट्ट द्वारा। उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक संगीतमय फिल्म है। इस फिल्म के कलाकार शाहरुख खान, पूजा भट्ट, नसीरुद्दीन शाह, राम्या कृष्णन और अनुपम खेर हैं। शाहरुख खान ने अक्टूबर 2013 में रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के बैनर तले महेश भट्ट ने इस फिल्म को अधिकार हासिल किए। फिल्म को 2009 में प्रेम रोगी के रूप में उड़िया में दोबारा बनाया गया था। रूप सिंह राठौर अपने पिता की तरह ही राजस्थान में एक गायक है जो अब बीमार है और उन्हें बॉम्बे में तत्काल चिकित्सा देखभाल की आवश्यकता है। एक दिन जब वो अजय नारंग के होटल में गा रहा होता है, अजय की बहन रेशमा के रूप में उससे प्यार हो जाता है। रेशमा एक बिगड़ैल लड़की है और अजय उसकी आखिरी ख्वाहिश देखता है। दुर्भाग्य से रूप को पूजा नाम की एक नर्स से प्यार हो जाता है। इस बीच रेशमा रूप पर मोहित हो जाती है और अपने भाई से उसे अपने होटल में गाने के लिए फिर से बुलाने के लिए कहती है। लेकिन जब वो देखती है कि सभी लड़कियाँ रूप की चापलूसी कर रही हैं तो वो बहुत क्रोधित हो जाती है और उससे कहती है कि वो उस अभी उसके लिए ही गाएं। हालांकि रूप इस प्रस्ताव का लेने के बजाय प्रतिद्वंदी पटेल के लिए एक काम करना पसंद करता है।
अपनी बहन को हर कीमत पर खुश रखने का अजय का जुनून चलन में आता है और पटेल को उसके द्वारा बेरहमी से पीटा जाता है, जब तक कि वो रूप को उसके होटल से बाहर निकालने के लिए सहमत नहीं हो जाता। अपने पिता के ऑपरेशन के लिए पैसे की सख्त ज़रूरत के कारण रूप के पास रेशमा से सहमत होने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। रूप ने पूजा से ब्रेकअप कर लिया है। उनके पिता का ऑपरेशन सफल होता है, लेकिन उनके पिता उनकी स्थिति से दुखी होते हैं और बॉम्बे छोड़ने का फैसला करते हैं। रूप बाद में अपने पिता और पूजा के साथ खुद बॉम्बे छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब रेशमा आत्महत्या करने की कोशिश करती है तो उसकी योजना बाधित हो जाती है। फिर भी पूजा और रूप की शादी हो जाती है। घटनाओं में ऐसे मोड़ से निराशा रेशमा और उसका भाई अजय उनके जीवन को दयनीय बनाने के लिए कई योजनाएँ बनाते हैं। वो रूप के पिता को अपने पैरों पर रूप के साथ फांसी पर रखता है, पूजा के साथ साथ और रूप से पूजा और उसके पिता को बचाने के लिए कहता है। रूप के पिता ने रूप को लात मारी, खुद को बलिदान कर दिया ताकि वो पूजा को बचा सके। रूप अजय की पार्टी में दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, जहां पूजा को भी बांधा जाता है। लड़ाई के दौरान रेशमा पूजा को लेकर आती है और पूजा को जान से मारने की धमकी देती है कि अगर आप अपने रूप अपने भाई से लड़ना बंद नहीं करोगे तो अजय के रूप में गोली मारने की कोशिश की, लेकिन पूजा जो उसे देखता है रूप को धक्का देता है और रेशमा को गोली मार दी जाती है और मार दिया जाता है। नारंग हैरान रह जाते हैं और कैटोनिक अवस्था, जबकि रूप और पूजा बच जाते हैं। English Babu Desi Mem में शाहरुख खान की भूमिका बहुत अच्छी रही और अपना योगदान बहुत अच्छा दिया और अपने अभिनय के लिए ये आज भी देश में और विदेशों में भी जाने जाते हैं। तो सब जानते हैं इनके विषय में, इनका जीवन और इनके बारे में। शाहरुख खान हिंदी फिल्मों के अभिनेता होने के साथ साथ निर्माता और टेलीविज़न पर्सनालिटी भी है। उन्हें लोग प्यार से बॉलीवुड का बादशाह, king of Bollywood, king Khan और किंग ऑफ रोमांस भी कहते हैं। वे लगभग सभी शैलियों की फिल्मों रोमांस, ड्रामा, कॉमेडी, एक्शन में काम कर चुके हैं। लॉस एंजलिस टाइम्स ने उन्हें दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार बताया है। उनके प्रशंसकों की संख्या भारत के साथ साथ विदेशों में भी बहुत ज़्यादा है। 2014 में एक रिपोर्ट के अनुसार शाहरुख खान दुनिया के दूसरे सबसे अमीर एक्टर हैं। उनके खाते में 14 फिल्म फेयर अवार्ड्स, लंदन के मैडम तुसाद संग्रहालय में उनकी वैक्स की मूर्ति की स्थापित है। शाहरुख खान का जन्म दिल्ली दिल्ली में हुआ था। उनके पिता का नाम मीर ताज मोहम्मद खान है। उनके पिता पेशावर, पाकिस्तान से थे। उनकी मां का नाम लतीफ़ फातिमा है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम शहनाज लाला रुख है और वह भी लाला रुख शाहरुख खान के साथ मुंबई में रहती हैं। शाहरुख ने एक बार ट्विटर पर जानकारी देते हुए बताया कि उनके पिता पठानी और मां हैदराबादी हैं।
शाहरुख खान की पढ़ाई की बात की जाए तो शाहरुख खान की शुरुआती पढ़ाई सेंट कोलंबस स्कूल दिल्ली से हुई थी। उन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के लिए हंसराज कॉलेज ज्वाइन कर लिया था, लेकिन उनका ज़्यादातर समय दिल्ली थिएटर एक्शन ग्रुप में बीता था, जहां से उन्होंने थिएटर निर्देशक बैरी जान के साथ सानिध्य में अभिनय के गुरु सीखे। इसके बाद उन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया में जनसंचार में स्नातकोत्तर की पढ़ाई शुरू की, तो लेकिन अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने ये छोड़ दिया। शाहरुख खान एक ऐसे अभिनेता रहे जिनके प्रशंसक हर उम्र और हर वर्ग के लोग हैं, खासकर लड़कियां उनकी काफ़ी दीवानी हैं। लेकिन बावजूद उनके शाहरुख खान का किसी के साथ अफेयर या प्रेम संबंध नहीं रहा। वे अपनी पत्नी के लिए हमेशा वफादार रहे और अपने परिवार से बेहद प्यार करते हैं। शाहरुख खान ने गौरी से शादी की, जो हिंदी हिंदू पंजाबी परिवार से आती हैं। उनके तीन बच्चे हैं, आर्यन, सुहाना और अबराम। फिल्म इंडस्ट्री में उन्हें सबसे अच्छा पिता भी माना जाता है, क्योंकि वे अपने बच्चों से बेहद प्यार करते हैं और उनके साथ अच्छा समय बिता जाता है और अपना समय बिताते हैं। जाने शाहरुख खान की सबसे ज़्यादा पसंदीदा फिल्में कौन सी हैं। शाहरुख खान के करियर की शुरुआत टेलीविज़न से हुई थी। दिल, दरिया, फौजी, सर्कस जैसे सीरियल्स से उन्होंने अपनी पहचान बनाई। उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म दीवाना से हुई थी, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिला था। उस समय यह फिल्म सुपरहिट हुई। इसी फिल्म ने शाहरुख खान को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में स्थापित किया। इसके बाद शाहरुख खान ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वे लगातार सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते गए। धीरे धीरे वे आलोचकों के साथ साथ जनता की पसंद बन गए और लड़कियों के बीच तो काफ़ी प्रसिद्ध हो गए। तो दोस्तों, इनकी फिल्मों के बारे में जानते हैं, इनकी कौन-कौन सी फिल्में प्रसिद्ध फिल्में हैं। दीवाना, बाजीगर, डर, कभी हाँ कभी ना, करण अर्जुन, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, चाहत, कोयला, यस बॉस, परदेस, दिल तो पागल है, दिल से कुछ कुछ होता है, जोश, मोहब्बतें, कभी खुशी कभी गम, देवदास, कल हो ना हो, मैं हूं ना, वीर ज़ारा, डॉन, चक दे इंडिया, ओम शांति ओम, रब ने बना दी जोड़ी, माया name, my name is Khan, Ra.One, Don two, जब तक है जान, Chennai express, happy new year जैसी प्रसिद्ध फिल्मों में शाहरुख खान ने अपनी एक्टिंग एक्टिंग का लोहा मनवाया है। सोनाली बेंद्रे ने भारतीय फिल्म जगत में अपने बेहतरीन अभिनय से सभी भारतीयों के दिल में राज किया है। उन्होंने अपने काबिलियत के कारण बॉलीवुड में एक अलग पहचान बनाई है। तो इनका नाम है सोनाली बेंद्रे। इनके पति का नाम है गोल्डी बहल और इनकी जन्मतिथि है एक जनवरी 1975, जन्म स्थान मुंबई।
धर्म हिंदू। पहली फिल्म इनकी थी आग और आखिरी फिल्म थी once upon a time in Mumbai दोबारा 2013 में। सोनाली बेंद्रे का जन्म और प्रारंभिक जीवन के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। सोनाली बेंद्रे का जन्म 1 जनवरी 1975 को महाराष्ट्र के मुंबई शहर में एक हिंदू परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम जीत बेंद्रे है, जो एक सरकारी नौकरी करते थे। इनकी माता का नाम रूसी बेंद्रे है, जो एक गृहिणी हैं। सोनाली जी के परिवार में कुल पाँच सदस्य हैं, जिनमें उनके माता पिता और दो भाई हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में सोनाली की मुलाकात गोल्डी बहल से फिल्म नाराज़ के सेट पर हुई। इसके बाद करीब आठ सालों तक इन्होंने एक दूसरे को डेट किया और 12 नवंबर 2002 में सोनाली ने गोल्डी बहल से विवाह कर लिया। इनका एक बेटा है जिसका नाम रणवीर रणवीर बहल है। तो दोस्तों, सोनाली बेंद्रे की शिक्षा के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो सोनाली बेंद्रे ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा बेंगलुरु के केंद्रीय विद्यालय मल्लेरम की। इसके बाद सोनाली ने आगे की पढ़ाई Holy Cross Convent High School Mumbai और बेलम गर्ल्स स्कूल देहरादून से पूरी की। फिर सोनाली बेंद्रे ने मुंबई के रामनारायण रुइया कॉलेज से अपना एजुकेशन पूरा किया। तो दोस्तों, सोने सोनाली बेंद्रे के करियर की बात की जाए तो सोनाली बेंद्रे ने अपने करियर की शुरुआत एक मॉडल के रूप में की थी। मॉडलिंग के दौरान ही सोनाली को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पहली फिल्म ऑफर की गई थी और इनकी पहली फिल्म का नाम आग था। इस फिल्म में गोविंदा और शिल्पा शेट्टी ने भी काम किया था। इस फिल्म में सोनाली बेंद्रे के अभिनय की खूब प्रशंसा हुई थी, जिसके लिए इन्हें new face of the year Filmfare और fast screen most promising newcomer पुरस्कार भी मिला था। शुरुआत के सोनाली का काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था, परंतु अपने अच्छे अभिनय के कारण वर्ष उन्नीस सौ छियानवे की आई दिल जले फिल्म में उन्हें पूरे देश में मशहूर कर दिया। इस फिल्म में अजय देवगन इनके दो स्टार थे। इसके साथ इन्होंने कादर खान, सुनील शेट्टी, शक्ति कपूर के साथ भाई उन्नीस सौ सत्तानवे में, आमिर खान के साथ सरफरोश जक, शाहरुख खान, काजोल, जूही चावला के साथ डुप्लीकेट कधाल कलर धीमन तमिल, सलमान खान, करिश्मा कपूर और सैफ अली खान के साथ हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में, तेरा ते तेरा मेरा साथ रहे 2001 और अनाहत 2003 जैसे फिल्मों में काम किया है। सोनाली बेंद्रे ने बॉलीवुड के चारों खान अभिनेता सलमान खान, आमिर खान, शाहरुख खान, सैफ अली खान के साथ काम किया है। इसके साथ ही इन्होंने अन्य स्टार अक्षय कुमार और साउथ के प्रसिद्ध स्टार चिरंजीवी के साथ भी काम किया है। जब 1 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को माइकल जैक्सन भारत आए थे तो सोनाली बेंद्रे ने उनकी बखूबी स्वागत किया था। सोनाली बेंद्रे जी को अभिनय के क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए पद्मश्री और पद्म पुरस्कार भी भारत सरकार द्वारा दिया जा चुका है। तो सोनाली बेंद्रे ने एक ट्विटर के माध्यम से खुद को कैंसर होने की जानकारी दी। सोनाली बेंद्रे को हाई ग्रेड कैंसर हो गया था, जो शरीर के अन्य भागों से भी फैल हो गया था। जब यह हो रहा था तब इन्हें इसका पता भी नहीं चला। उन्होंने अभी एक छोटे से सिरदर्द की जांच करवाई, जिसके बाद इस बीमारी का खुलासा हुआ। वाकई कैंसर एक बहुत खतरनाक बीमारी है, जिससे लड़ने के लिए हिम्मत और साहस की बहुत ज़रूरत होती है। हम सोनाली बेंद्रे जी के जल्द ठीक होने की आशा करते हैं। English Babu Desi Mem में किरण कुमार ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो दोस्तों, इनके बारे में जानने की हम कोशिश करते हैं। तो चलो दोस्तों, इनके बारे में हम जानने का प्रयास कर रहे हैं। किरण कुमार का जन्म 20 अक्टूबर 1945 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। किरण एक कश्मीरी पंडित परिवार से हैं। उनके पिता का नाम जीवन कुमार है। उनकी मां के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। उनकी दो बहनें हैं और एक भाई है। उनके भाई का नाम भूषण जीवन और बहनों के नाम निक्की जीवन, रिक्की उग्रा हैं। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई इंदौर के एक बोर्डिंग स्कूल से की है। उसके बाद उन्होंने मुंबई के बांद्रा में आरडी नेशनल कॉलेज में दाखिला लिया और बाद में पुणे में film and television industry of India में दाखिला लिया। किरण कुमार एक भारतीय थिएटर अभिनेता हैं जो हिंदी, राजस्थानी, गुजराती फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत हिंदी टीवी जगत से की है। उनकी कुछ प्रसिद्ध टीवी सीरियल हैं धर्म युद्ध, शपथ, अंधी, आर्यमान, एहसास, घुटन, मंजिल, मर्यादा, कर्ण द डिटेक्टिव, मिली वैदेही, विरासत, संयुक्त वारसी जैसी कुछ उनकी प्रसिद्ध फिल्में हैं। प्यार किया तो डरना क्या, इंस्पेक्टर, खुदा गवाह, अपराधी, ब्रदर्स बॉबी जासूस, Akashvani, with love Delhi, lock, Kargil, कियो किल माई जथ नहीं, बोल्ट जीवनदाता। हाल ही में उनकी एक न्यूज आई कि वे कोरोना पॉजिटिव हो गई हैं और वे अपने घर में ही खुश कुछ दिनों के लिए क्वारंटाइन हैं। उन्होंने पिछले दस दिनों से खुद को अपने घर में क्वारंटाइन रखा है और इस खबर की पुष्टि उन्होंने खुद की है। तो दोस्तों, किरण कुमार की शादी गुजराती एक्ट्रेस सुषमा शर्मा से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटा का नाम शौर्य कुमार और जो एक अभिनेता हैं, उनकी बेटी का नाम विकास कुमार है।
English Babu Desi Mem में राजेश्वरी सचदेव एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस हैं, जो कि अपने अभिनय को बखूबी निभाया है, जो कि हिंदी सिनेमा में सक्रिय हैं। अगर इनके निजी जीवन की बात की जाए तो राजेश्वरी सचदेव का जन्म 2 मार्च मुंबई में एक पंजाबी परिवार में हुआ था। राजेश्वरी की शादी टीवी फिल्म अभिनेता वरुण बडोला से हुई है। तो इनके करियर की बात क्या है तो हम इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। राजेश्वरी नर अपने करियर की मराठी सिनेमा की हैं। इसके बाद उनकी पहली फिल्म श्याम बेनेगल निर्देशित सूरज का सातवां घोड़ा थी। यह फिल्म काफ़ी बड़ी हिट साबित हुई थी। इसके बाद वो सरदारी बेगम, शमर हरी भरी, Netaji Subhash Chandra Bose the forgotten hero जैसी फिल्मों में नजर आई हैं। बॉलीवुड के अलावा वो Hollywood film Little Buddha, Tales of Kamasutra में भी दिखाई दी हैं। प्रवीण निश्चल ने अपने करियर की फिल्म में जो काम किया है वो बखूबी निभाया है। इन्होंने English Babu Desi Mem film में बखूबी इस फिल्म को निर्देशित किया है। इनके निर्देशन और लेखन हैं। उन्होंने पिक्चर फिल्में, टीवी सीरियल और टीवी विज्ञापन बनाए हैं। वो अभिनेता नवीन निश्चल के छोटे भाई हैं। इनका जन्म दिल्ली, भारत में हुआ था। ये भारतीय हैं। इनका सक्रिय वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर से इन्होंने फिल्मी करियर में काम करना शुरू किया है। तो दोस्तों, इनके जीवन के बारे में हम जानने का प्रयास करते हैं। प्रवीण निश्चल का जन्म दिल्ली में हुआ था और उनकी प्रारंभिक शिक्षा कलकत्ता के पार्क इंग्लिश स्कूल में हुई थी, जिसमें कक्षा आठ से उन्होंने वर्ष के सबसे उत्कृष्ट छात्र के स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था। अपने प्रारंभिक वर्षों से वो अभिनय और वाद विवाद में मंच पर बहुत सक्रिय थे, जिसमें उन्होंने कई पुरस्कार जीते। आठ के बाद वे दिल्ली स्कूल चले गए और Delhi public school Mathura road में अपनी स्कूल स्कूली शिक्षा पूरी की, जहां उन्हें वाद विवाद में कई पुरस्कार मिले और उन्होंने स्कूल के वार्षिक दिवस समारोह में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर द्वारा सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार भी दिया गया था। जाकिर हुसैन ने उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से बीएससी से स्नातक किया है। फिर उन्होंने हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में छात्र दर्शन में एमए में प्रवेश लिया, लेकिन इसे आधा ही छोड़ दिया और फिल्मों में काम करने के लिए मुंबई आ गए और अपने भाई नवीन निश्चल के साथ शामिल हो गए, जो उस समय पहली बॉलीवुड फिल्म सावन भादों में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। तो दोस्तों, इनके करियर की भी हम जानकारी आपको बता देते हैं। तो प्रवीण ने अपने करियर की शुरुआत मोहन सहगल के मुख्य सहायक निर्देशक के रूप में फिल्म सावन भादों की जोड़ी नवीन निश्चल और रेखा ने अभिनय किया था। उन्होंने मोहन सहगल को प्रोडक्शन में भी मदद की और कई सालों तक अपने भाई नवीन के लिए बिजनेस सेट रहे। उन्होंने नवीन, रेखा, रीना राय, अमजद खान, प्रेम चोपड़ा आदि अभिनीत फिल्म जान से प्यार में एक निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू किया, जिसमें आर डी बर्मन का संगीत था। फिल्म की शुरुआत आशा भोसले द्वारा दिए गए थे दो गानों की रिकॉर्डिंग से हुई थी। ये भारतीय भावनाओं के साथ अंतर्राष्ट्रीय जेम्स बॉन्ड बॉन्ड की तर्ज पर था। अपने समय की सबसे महंगी फिल्म। इस फिल्म का विशेष प्रभावी आपजी स्टूडियो लॉस एंजल्स के जॉन डिक्स्टा द्वारा दिया जाना था, जिन्होंने जॉर्ज लुकास के साथ साझेदारी में महाकाव्य फिल्म स्टार वॉर्स बनाई थी। इसको लेकर कई तरह की चर्चाएं भी हुई। प्रवीण ने फिल्म की सात रीलों की शूटिंग की, लेकिन दुर्भाग्य से निर्माता द्वारा फिल्म को छोड़ दिया गया क्योंकि वो वित्तीय कठिनाइयों में भाग गया था। एक ऐसी प्राकृतिक की थे जिन्होंने दुर्भाग्य से फिल्म को किसी अन्य प्रोडक्शन हाउस द्वारा अपने हाथ में लेने की अनुमति नहीं ली। इसी शुरुआती झटके के बाद प्रवीण ने शरद चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित बंगाली ऐतिहासिक क्लासिक श्रीकांत के चार खंडों के अधिकार के लिए उन्होंने दूरदर्शन के लिए प्रायोजित टीवी सीरियल में पहले दो खंड बनाए, जिसे श्रीकांत कहा जाता है, जिसमें फारूक शेख, सुजाता मेहता, प्रियदर्शनी, भारत भूषण आदि शामिल हैं। ये अली द्वारा अली रजा द्वारा लिखा गया था, जयदेव द्वारा संगीत था और मनमोहन शेट्टी के साथ संयुक्त रूप से निर्मित किया गया था और प्रदीप उप्पुरु। यह सीरियल आधे घंटे के 18 एपिसोड का था और पूरी तरह से फिल्म पर शूट किया गया था। सीरियल था। यह एक बड़ी सफलता थी कि इसे बड़ी आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। यह बीबीसी के चैनल वन और टू पर प्रदर्शित होने वाला अब तक पहला एशियाई धारावाहिक था। उपरोक्त धारावाहिक के कुछ हिस्सों का उपयोग करते हुए प्रवीण ने कुछ और शूट किए। एक फीचर फिल्म राजलक्ष्मी बनाई गई। इसमें मिस्टर एफ सी मेहरा को मुख्य रूप से विदेशी बाजारों के लिए बेचा गया था। धारावाहिक की सफलता के बाद दूरदर्शन ने तब तक प्रवीण को क्लासिक उपन्यास के तीसरे खंड में काम करने के लिए आमंत्रित किया और फिर आधे घंटे के 24 एपिसोड में श्रीकांत बनाने के लिए कमीशन दिया। फारूक शेख ने फिर श्रीकांत की भूमिका निभाई और उनके साथ कलाकारों में शामिल हुए इरफान खान, मृणाल कुलकर्णी, रविंद्र मनकानी, ए के हंगल आदि। इसके द्वारा प्रवीण ने शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, रशीद जाफरी आदि अभिनीत एक feature film English Babu Desi Mem का निर्माण और निर्देशन पूरा किया। उन्होंने 90 मिनट की एक टीवी फिल्म जहां प्यार मिले का निर्माण, लेखन और निर्देशन किया। अवधि चैनल पर नौ पर कार्यक्रम निर्देशन की कटौती के लिए 2002 में मनमोहन शेट्टी की कंपनी एडब्लैस शामिल है और एंटरटेनमेंट वन ऑफ नाम के एक फिल्म प्रोडक्शन डिविजनल शुरू किया। कंपनी ने लगभग 20 फीचर फिल्मों को वित्त पोषित और सह-पोषित किया। कंपनी की ओर से रिलीज होने वाली पहली फिल्म 2003 में गंगा जल थी, जिसमें प्रवीण ने प्रकाश झा के साथ निर्माता और पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। 2007 में प्रवीण ने एडलैब्स, जो रिलायंस एडलैब्स बन गया, को छोड़ दिया और राम गोपाल वर्मा के साथ पार्टनर बन गए हैं। दोनों ने मिलकर फिल्म तीनों फिल्मों का निर्माण किया। इसमें पहले अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन और ऐश्वर्या राय अवनीश सरकार राज थी। इसके बाद कनेक्ट और फूंक दी 2009 में वो अलग हो गए थे, जिसके बाद वो प्रवीण ने दो पार्टनर्स निवास और रयान सुआरेस के साथ एक विज्ञापन film company White Onion Films शुरू की और कई टीवी विज्ञापनों का निर्माण किया। प्रवीण एक पिक्चर फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। फिल्म की स्क्रिप्ट उन्होंने लिखी है। प्रवीण को एक लाइन प्रोडक्शन कंपनी भी है जो फीचर फिल्मों, टीवी विज्ञापनों, फोटो शूट आदि के लिए लाइन प्रोडक्शन, कास्ट रिपोर्टिंग और अकाउंटिंग करती है। अंग्रेजी Babu Desi Mem भारतीय हिंदी भाषा की उन्नीस सौ छियानवे की एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है, जिसमें शाहरुख खान और सोनाली बेंद्रे ने अभिनय किया है। यह शिथिल रूप से अमेरिकी romantic comedy It Started in Naples 1960 पर आधारित है। इस फिल्म के अधिकार अब शाहरुख खान की रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के पास हैं। तो दोस्तों, इस मूवी को निर्देशित किया है प्रवीण निश्लो ने, इसे लिखा है जीएम अयाज अली रजा ने और इस फिल्म को निर्मित किया है प्रवीण निश्लो ने और इसे अभिनीत किया है शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, छायांकन किया है रविकांत रेड्डी और संपादित किया है बी एन मायकरी ने और इस फिल्म में संगीत दिया है निखिल विनय जी ने और उत्पादन कंपनी है मुंबई और वितरित किया है दासा फिल्में और यह मूवी रिलीज हुई थी 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। इसकी कार्यकारी समय है एक सौ छप्पन मिनट। देश भाष भारत, भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात की जाए तो 3.5 करोड़ 2020 में 16 करोड़ या यूएस 2.1 मिलियन के बराबर है। अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो छः पॉइंट नवासी करोड़ 2020 में, यानी कि 32 करोड़ या यूएस 4.2 मिलियन के बराबर है। तो कहानी दोस्तों शुरू होती है, विक्रम मयूर एक अमीर भारतीय इंग्लैंड में पैदा हुआ और पला बढ़ा। अपने दिवंगत भाई हरि के आठ वर्षीय बेटे नंदलाल यानी कि नंदू को उसकी देखभाल करने वाली चाची बिजुरिया द्वारा पाले जाने के लिए घर लौटता है। विक्रम को एक दुविधा का सामना करना पड़ता है जब वह नंदू को अपने परिवार के व्यवसाय को सीखने के लिए वापस इंग्लैंड ले जाने या बिजुरिया के साथ रहने के लिए भारत में रहने के लिए जोखिम के बीच फटा हुआ है, जिसे वो धीरे धीरे प्यार करता है। इस फिल्म में शाहरुख खान गोपाल मयूर और उनके बेटों हरि और विक्रम के रूप में ट्रिपल भूमिका में नजर आ रहे हैं। गोपाल मयूर एक अरबपति व्यवसायी है। वो मयूर परिवार के मुखिया हैं, जो एक धनी एनआरआई व्यवसायी परिवार है जो लंदन में पांच पीढ़ियों से रह रहा है। उसके दो बेटे हैं। बड़ा बेटा हरि एक पंजीकृत पायलट है जो अपने पुश्तैनी भारत के प्रति गहरा लगाव रखता है, अपना अधिकांश समय मिनी इंडिया में बिताता है। लंदन के बाहरी इलाके में गोपाल जो प्रतीत होता है कि भारत का प्रशंसक नहीं है और इस तथ्य से प्रभावित नहीं है कि उसका बेटा अपने पैतृक देश से इतना प्यार करता है। उसने अपने अंग्रेजी व्यापार भागीदारी से वादा किया कि हरि बात की बेटी से शादी करेगा, जिसे लगता है कि उसे पसंद है। हरि हालांकि हरि एक अंग्रेजी महिला से शादी नहीं करना चाहता और अपने परिवार से शादी को रद्द करने के लिए विनती करता है, लेकिन कोई भी उसकी सुनता नहीं है। अपनी शादी के दिन वो अपने घर से भाग जाता है और भारत भागने के लिए एक विमान में सवार होता है। उसका विमान हिंद महासागर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे सभी के द्वारा मृत मान लिया जाता है। हरि हालांकि मुंबई में राख को धोता है, अभी भी जीवित है और बिजुरिया नाम की एक छोटी लड़की और उसकी बड़ी बहन कटारिया द्वारा पाया जाता है। कटारिया उसकी देखभाल करके और प्यार से उसकी देखभाल करके उसे स्वस्थ करती है। उनके ठीक होने के बाद हरि को पता चलता है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें आधिकारिक तौर पर मृत घोषित कर दिया गया है। एक बचाव अभियान के बाद उनके शरीर को खोजने में विफल रहा। वो कटारिया से शादी करके अपने प्यारे भारत में एक नया जीवन जीने के लिए इस अवसर का लाभ उठाते हैं, जिससे उसे प्यार हो जाता है। कटारिया जल्द ही हरि के बच्चे के साथ गर्भवती हो जाती है। खुशी लंबे समय तक नहीं रहती क्योंकि दिवाली उत्सव के दौरान उनके घर में आग लग जाती है। हरि और कटारिया को घातक रूप से घायल कर दिया जाता है, जो दोनों अपने बेटे नंदू की डिलीवरी के बाद तुरंत मर जाते हैं। बिजुरिया ने नंदू को पालने के लिए अपनी शिक्षा का त्याग कर दिया।
बार डांस के रूप में नौकरी करने से पहले उसने खिलने, खिलाने पिलाने के लिए, पैसे कमाने के लिए उन्होंने ऐसा काम करना शुरू कर दिया। आठ साल बाद गोपाल का छोटा बेटा विक्रम मयूर, जो भारत पर एक नकारात्मक दृष्टिकोण रखता है, अपने पिता के उत्तराधिकारी के रूप में अपने परिवार के उद्योग के अध्यक्ष और मौलिक के रूप में सफल हुआ है, जबकि यह खुलासा नहीं किया गया कि गोपाल के साथ क्या हुआ है, जिससे कभी नहीं दिखाया गया। फिल्म में फिर वो जल्द ही एक सफल और एक उद्योगपति बन जाता है। वकील मददगार बिजुरिया और कटारिया के पारिवारिक मित्र टेलीविज़न पर विक्रम का एक साक्षात्कार देखते हैं और उन्हें पता चलता है कि वो हरि का छोटा भाई और नंदू का चाचा है। वो बिजुरिया और नंदू दोनों को अपने साथ ले जाने के लिए उसे भारत लाने की साजिश रचते हैं। वो हरि के खिलाफ मामला दर्ज करा देते हैं, जिससे विक्रम को भ्रम की स्थिति में मुंबई आने के लिए मजबूर किया जाता है। विक्रम को पता चलता है कि उसका भाई विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। दो साल तक भारत में रहा, जिसके दौरान उसकी पत्नी के साथ उसकी वास्तविक मृत्यु से पहले उसकी शादी हो गई थी और उसका एक बेटा था। विक्रम का मानना है कि उस, उनके भाई का बेटा उनके पारिवारिक उद्योग की अगली पीढ़ी है और इसीलिए उन्हें वापस लंदन ले जाना चाहिए। बिजुरिया जो नंदू से बहुत प्यार करती है और उसके साथ भाग नहीं लेना चाहती, इस पर आपत्ति करता है। बिजुरिया को पता चलता है कि अगर विक्रम अदालत में जाता है तो वो हमेशा के लिए नंदू को खो देगी और इसीलिए वो रानी रानी देवी होने का नाटक करती है, जो नंदू की संरक्षक है। विक्रम उसके प्यार में पड़ जाता है और धीरे धीरे उससे प्यार करने लगता है, लेकिन एक दिन उसकी सच्चाई उसके सामने आ जाती है। विक्रम अपने भतीजे को तुरंत अपने साथ वापस ले जाने का फैसला करता है। भतीजा जो अपने नए चाचा से घृणा करता है और अपनी चाची को एक माँ की तरह प्यार करता है, इसका विरोध करता है, लेकिन विक्रम अडिग रहता है। बिजुरिया नंदी नंदू को विक्रम के साथ जाने के लिए मजबूर करती है। यह जानने के बाद कि नंदू स्कूल छोड़ देता है और बिजुरिया से शादी करने के लिए पैसे कमाने के लिए छोटे मोटे काम करता है। उसे जबरन एक गुंडे भीमा खलासी के साथ सोने के लिए ले जाया जाता है, जिस पर उसकी नज़र थी। जब विक्रम को इसके बारे में पता चलता है तो वो भीमा खलासी के बिजुरिया के साथ बलात्कार करने से ठीक पहले उसके ठिकाने पर आ जाता है। विक्रम गुंडे पर काबू पाता है और बिजुरिया को बचाता है। वो आश्वस्त है कि बिजुरिया अपने भतीजे के लिए सबसे अच्छे माता पिता होंगे। विक्रम बिजुरिया से शादी करता है और उसे उसके भतीजे को अपने साथ वापस ले जाता है। तो दोस्तों, इस कहानी में किसने किस कैसा रोल किया उसके बारे में हम आपको परिचित कराते हैं। विक्रम मयूर, हरि मयूर, गोपाल मयूर के रूप में हैं शाहरुख खान, बिजुरिया के रूप में हैं सोनाली बेंद्रे और मास्टर मयूर यानी कि नंदू के रूप में हैं अरहान सिंह अभिनेता, किरण कुमार भीमा खलासी के रूप में है, सईद जाफरी वकील मददगारी के रूप में है, बेटर के रूप में है विवेक वासवानी, सुधीर दलवली डॉक्टर के रूप में है, राजेश्वरी सचदेव कटारिया के रूप में है, हिटमैन के रूप में मुश्ताक खान है, टीवी साक्षात्कार के रूप में है अंजू महेंद्रू, शशि किरानो, सुरेश भगवती, गुलशन बावरा, गुरबचन सिंह, अजय वाधवकर, श्रीचंद मखीजा, के के राजो, रमन वाधवना। अंग्रेजी Babu Desi Mem में कुल सात गाने हैं। नंबर एक, भरतपुर लुट गया, पूर्णिमा जी ने संगीत दिया है। नंबर दो, दीवाना मैं तेरा दीवाना, कुमार सानू और अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, हे बिजुरिया सन, उदित नारायण और अलका याग्निक, जाली मुखर्जी जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर चार, ना तेरे बिना, कविता कृष्णमूर्ति जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर पाँच, love me honey honey, Udit Narayan और पूर्णिमा जी ने आवाज़ दिया है। नंबर छः, कैसे मुखड़े से, आशा भोसले जी ने अपनी आवाज़ दी है। नंबर सात, ढोल बाजे खुदम, विनोद राठौड़, अलका याग्निक जी ने अपनी आवाज़ दी है। English Babu Desi Mem ने भारत में 6.40 करोड़ यूएस चौरासी हज़ार और अन्य देशों में एक सौ पैंतीस हज़ार डॉलर उनचास पॉइंट इकसठ लाख की कमाई की, जो अपने तीन पॉइंट पचास करोड़ यूएस चार सौ साठ हज़ार बजट के मुकाबले दुनिया भर में कुल छः पॉइंट नवासी करोड़ यूएस नौ सौ हज़ार है। इसका विश्वव्यापी शुरुआती सप्ताह वन पॉइंट उनहत्तर करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार था और इसके पहले सप्ताह में पचास पॉइंट बत्तीस करोड़ यूएस छः पॉइंट छः मिलियन की कमाई की थी। ये दुनिया भर में उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। अगर दोस्तों भारत में इसके कलेक्शन की बात की जाए तो फिल्म ने शुक्रवार 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को 145 स्क्रीनों पर शुरुआत की और अपने शुरुआती दिन में इकतीस लाख यूएस इकतालीस हज़ार की कमाई की। इसने अपने शुरुआती सप्ताह में एक करोड़ यूएस एक सौ तीस हज़ार की शुद्ध कमाई की और इसका पहला सप्ताह वन पॉइंट एक सौ चौंसठ करोड़ यूएस दो सौ बीस हज़ार का था। फिल्म ने कुल तीन पॉइंट अठहत्तर करोड़ यूएस पाँच सौ हज़ार की कमाई की और बॉक्स ऑफिस इंडिया द्वारा इसे फ्लॉप घोषित कर दिया गया था। और प्रवासी की बात की जाए तो इनसे भारत के बाहर एक सौ पैंतीस हज़ार उनचास पॉइंट इकसठ लाख कमाए। विदेशों में ये उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी।
चाहत मूवी, इस फ़िल्म को निर्देशित किया है महेश भट्ट द्वारा। उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक संगीतमय फ़िल्म है। इस फ़िल्म के कलाकार शाहरुख खान, पूजा भट्ट, नसीरुद्दीन शाह, राम्या कृष्णन और अनुपम खेर हैं। शाहरुख खान ने अक्टूबर 2013 में रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के बैनर तले महेश भट्ट ने इस फ़िल्म को अधिकार हासिल किए। फ़िल्म को 2009 में प्रेम रोगी के रूप में उड़िया में दोबारा बनाया गया था। रूप सिंह राठौर अपने पिता की तरह ही राजस्थान में एक गायक है जो अब बीमार है और उन्हें बॉम्बे में तत्काल चिकित्सा देखभाल की आवश्यकता है। एक दिन जब वो अजय नारंग के होटल में गा रहा होता है, अजय की बहन रेशमा के रूप में उससे प्यार हो जाता है। रेशमा एक बिगड़ैल लड़की है और अजय उसकी आखिरी ख्वाहिश देखता है। दुर्भाग्य से रूप को पूजा नाम की एक नर्स से प्यार हो जाता है। इस बीच रेशमा रूप पर मोहित हो जाती है और अपने भाई से उसे अपने होटल में गाने के लिए फिर से बुलाने के लिए कहती है। लेकिन जब वो देखती है कि सभी लड़कियाँ रूप की चापलूसी कर रही हैं तो वो बहुत क्रोधित हो जाती है और उससे कहती है कि वो उस अभी उसके लिए ही गाएँ। हालाँकि रूप इस प्रस्ताव का लेने के बजाय प्रतिद्वंदी पटेल के लिए एक काम करना पसंद करता है। अपनी बहन को हर कीमत पर खुश रखने का अजय का जुनून चलन में आता है और पटेल को उसके द्वारा बेरहमी से पीटा जाता है, जब तक कि वो रूप को उसके होटल से बाहर निकालने के लिए सहमत नहीं हो जाता। अपने पिता के ऑपरेशन के लिए पैसे की सख्त ज़रूरत के कारण रूप के पास रेशमा से सहमत होने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। रूप ने पूजा से ब्रेकअप कर लिया है। उनके पिता का ऑपरेशन सफल होता है, लेकिन उनके पिता उनकी स्थिति से दुखी होते हैं और बॉम्बे छोड़ने का फैसला करते हैं। रूप बाद में अपने पिता और पूजा के साथ खुद बॉम्बे छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब रेशमा आत्महत्या करने की कोशिश करती है तो उसकी योजना बाधित हो जाती है। फिर भी पूजा और रूप की शादी हो जाती है। घटनाओं में ऐसे मोड़ से निराशा रेशमा और उसका भाई अजय उनके जीवन को दयनीय बनाने के लिए कई योजनाएँ बनाते हैं। वो रूप के पिता को अपने पैरों पर रूप के साथ फांसी पर रखता है, पूजा के साथ साथ और रूप से पूजा और उसके पिता को बचाने के लिए कहता है। रूप के पिता ने रूप को लात मारी, खुद को बलिदान कर दिया ताकि वो पूजा को बचा सके। रूप अजय की पार्टी में दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, जहाँ पूजा को भी बांधा जाता है। लड़ाई के दौरान रेशमा पूजा को लेकर आती है और पूजा को जान से मारने की धमकी देती है कि अगर आप अपने रूप अपने भाई से लड़ना बंद नहीं करोगे तो अजय के रूप में गोली मारने की कोशिश की, लेकिन पूजा जो उसे देखता है रूप को धक्का देता है और रेशमा को गोली मार दी जाती है और मार दिया जाता है। नारंग हैरान रह जाते हैं और कैटोनिक अवस्था, जबकि रूप और पूजा बच जाते हैं। English Babu Desi Mem में शाहरुख खान की भूमिका बहुत अच्छी रही और अपना योगदान बहुत अच्छा दिया और अपने अभिनय के लिए ये आज भी देश में और विदेशों में भी जाने जाते हैं। तो सब जानते हैं इनके विषय में, इनका जीवन और इनके बारे में। शाहरुख खान हिंदी फिल्मों के अभिनेता होने के साथ साथ निर्माता और टेलीविज़न पर्सनालिटी भी है। उन्हें लोग प्यार से बॉलीवुड का बादशाह, king of Bollywood, king Khan और किंग ऑफ रोमांस भी कहते हैं। वे लगभग सभी शैलियों की फिल्मों रोमांस, ड्रामा, कॉमेडी, एक्शन में काम कर चुके हैं। लॉस एंजलिस टाइम्स ने उन्हें दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार बताया है। उनके प्रशंसकों की संख्या भारत के साथ साथ विदेशों में भी बहुत ज़्यादा है। 2014 में एक रिपोर्ट के अनुसार शाहरुख खान दुनिया के दूसरे सबसे अमीर एक्टर हैं। उनके खाते में 14 फिल्म फेयर अवार्ड्स, लंदन के मैडम तुसाद संग्रहालय में उनकी वैक्स की मूर्ति की स्थापित है। शाहरुख खान का जन्म दिल्ली दिल्ली में हुआ था। उनके पिता का नाम मीर ताज मोहम्मद खान है। उनके पिता पेशावर, पाकिस्तान से थे। उनकी मां का नाम लतीफ़ फातिमा है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम शहनाज लाला रुख है और वह भी लाला रुख शाहरुख खान के साथ मुंबई में रहती हैं। शाहरुख ने एक बार ट्विटर पर जानकारी देते हुए बताया कि उनके पिता पठानी और मां हैदराबादी हैं। शाहरुख खान की पढ़ाई की बात की जाए तो शाहरुख खान की शुरुआती पढ़ाई सेंट कोलंबस स्कूल दिल्ली से हुई थी। उन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के लिए हंसराज कॉलेज ज्वाइन कर लिया था, लेकिन उनका ज़्यादातर समय दिल्ली थिएटर एक्शन ग्रुप में बीता था, जहां से उन्होंने थिएटर निर्देशक बैरी जान के साथ सानिध्य में अभिनय के गुरु सीखे। इसके बाद उन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया में जनसंचार में स्नातकोत्तर की पढ़ाई शुरू की, तो लेकिन अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने ये छोड़ दिया। शाहरुख खान एक ऐसे अभिनेता रहे जिनके प्रशंसक हर उम्र और हर वर्ग के लोग हैं, खासकर लड़कियां उनकी काफ़ी दीवानी हैं। लेकिन बावजूद उनके शाहरुख खान का किसी के साथ अफेयर या प्रेम संबंध नहीं रहा। वे अपनी पत्नी के लिए हमेशा वफादार रहे और अपने परिवार से बेहद प्यार करते हैं। शाहरुख खान ने गौरी से शादी की, जो हिंदी हिंदू पंजाबी परिवार से आती हैं। उनके तीन बच्चे हैं, आर्यन, सुहाना और अबराम। फिल्म इंडस्ट्री में उन्हें सबसे अच्छा पिता भी माना जाता है, क्योंकि वे अपने बच्चों से बेहद प्यार करते हैं और उनके साथ अच्छा समय बिता जाता है और अपना समय बिताते हैं। जाने शाहरुख खान की सबसे ज़्यादा पसंदीदा फिल्में कौन सी हैं। शाहरुख खान के करियर की शुरुआत टेलीविज़न से हुई थी।
दिल दरिया फौजी सर्कस जैसे सीरियल्स से उन्होंने अपनी पहचान बनाई। उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म दीवाना से हुई थी, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिला था। उस समय यह फिल्म सुपरहिट हुई। इसी फिल्म ने शाहरुख खान को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में स्थापित किया। इसके बाद शाहरुख खान ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वे लगातार सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते गए। धीरे धीरे वे आलोचकों के साथ साथ जनता की पसंद बन गए और लड़कियों के बीच तो काफ़ी प्रसिद्ध हो गए। तो दोस्तों, इनकी फिल्मों के बारे में जानते हैं, इनकी कौन कौन सी फिल्में प्रसिद्ध फिल्में हैं। दीवाना, बाजीगर, डर, कभी हाँ कभी ना, करण अर्जुन, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, चाहत, कोयला, यस बॉस, परदेश, दिल तो पागल है, दिल से कुछ कुछ होता है, जोश, मोहब्बतें, कभी खुशी कभी गम, देवदास, कल हो ना हो, मैं हूं ना, वीर ज़ारा, डॉन, चक दे इंडिया, ओम शांति ओम, रब ने बना दी जोड़ी, माया name, my name is Khan, Ra.One, Don two, जब तक है जान, Chennai express, happy new year जैसी प्रसिद्ध फिल्मों में शाहरुख खान ने अपनी एक्टिंग एक्टिंग का लोहा मनवाया है। सोनाली बेंद्रे ने भारतीय फिल्म जगत में अपने बेहतरीन अभिनय से सभी भारतीयों के दिल में राज किया है। उन्होंने अपने काबिलियत के कारण बॉलीवुड में एक अलग पहचान बनाई है। तो इनका नाम है सोनाली बेंद्रे। इनके पति का नाम है गोल्डी बहल और इनकी जन्म तिथि है एक जनवरी 1975, जन्म स्थान मुंबई, धर्म हिंदू। पहली फिल्म इनकी थी आग और आखिरी फिल्म थी once upon a time in Mumbai दोबारा 2013 में। सोनाली बेंद्रे का जन्म और प्रारंभिक जीवन के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। सोनाली बेंद्रे का जन्म 1 जनवरी 1975 को महाराष्ट्र के मुंबई शहर में एक हिंदू परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम जीत बेंद्रे है, जो एक सरकारी नौकरी करते थे। इनकी माता का नाम रूसी बेंद्रे है, जो एक गृहिणी हैं। सोनाली जी के परिवार में कुल पाँच सदस्य हैं, जिनमें उनके माता-पिता और दो भाई हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में सोनाली की मुलाकात गोल्डी बहल से फिल्म नाराज़ के सेट पर हुई। इसके बाद करीब आठ सालों तक इन्होंने एक दूसरे को डेट किया और 12 नवंबर 2002 में सोनाली ने गोल्डी बहल से विवाह कर लिया। इनका एक बेटा है जिसका नाम रणवीर रणवीर बहल है। तो दोस्तों, सोनाली बेंद्रे की शिक्षा के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो सोनाली बेंद्रे ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा बेंगलुरु के केंद्रीय विद्यालय मल्लेरम की। इसके बाद सोनाली ने आगे की पढ़ाई Holy Cross Convent High School Mumbai और बेलम गर्ल्स स्कूल देहरादून से पूरी की। फिर सोनाली बेंद्रे ने मुंबई के रामनारायण रुइया कॉलेज से अपना एजुकेशन पूरा किया। तो दोस्तों, सोने, सोनाली बेंद्रे के करियर की बात की जाए तो सोनाली बेंद्रे ने अपने करियर की शुरुआत एक मॉडल के रूप में की थी। मॉडलिंग के दौरान ही सोनाली को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पहली फिल्म ऑफर की गई थी और इनकी पहली फिल्म का नाम आग था। इस फिल्म में गोविंदा और शिल्पा शेट्टी ने भी काम किया था। इस फिल्म में सोनाली बेंद्रे के अभिनय की खूब प्रशंसा हुई थी, जिसके लिए इन्हें new fame of the year, Filmfare और fast screen most promising newcomer पुरस्कार भी मिला था। शुरुआत के सोनाली का काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था, परंतु अपने अच्छे अभिनय के कारण वर्ष उन्नीस सौ छियानवे की आई दिल जले फिल्म में उन्हें पूरे देश में मशहूर कर दिया। इस फिल्म में अजय देवगन इनके दो स्टार थे। इसके साथ इन्होंने कादर खान, सुनील शेट्टी, शक्ति कपूर के साथ भाई उन्नीस सौ सत्तानवे में, आमिर खान के साथ सरफरोश जक, शाहरुख खान, काजोल, जूही चावला के साथ डुप्लीकेट, कधाल कलर, धीमन तमिल, सलमान खान, करिश्मा कपूर और सैफ अली खान के साथ हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में, तेरा ते तेरा मेरा साथ रहे 2001 और अनाहत 2003 जैसे फिल्मों में काम किया है। सोनाली बेंद्रे ने बॉलीवुड के चारों खान अभिनेता सलमान खान, आमिर खान, शाहरुख खान, सैफ अली खान के साथ काम किया है। इसके साथ ही इन्होंने अन्य स्टार अक्षय कुमार और साउथ के प्रसिद्ध स्टार चिरंजीवी के साथ भी काम किया है। जब 1 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को माइकल जैक्सन भारत आए थे तो सोनाली बेंद्रे ने उनकी बखूबी स्वागत किया था। सोनाली बेंद्रे जी को अभिनय के क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए पद्मश्री और पद्म पुरस्कार भी भारत सरकार द्वारा दिया जा चुका है। तो सोनाली बेंद्रे ने एक ट्विटर के माध्यम से खुद को कैंसर होने की जानकारी दी। सोनाली बेंद्रे को हाई ग्रेड कैंसर हो गया था, जो शरीर के अन्य भागों से भी फैल हो गया था। जब यह हो रहा था तब इन्हें इसका पता भी नहीं चला। उन्होंने अभी एक छोटे से सिरदर्द की जांच करवाई, जिसके बाद इस बीमारी का खुलासा हुआ। वाकई कैंसर एक बहुत खतरनाक बीमारी है, जिससे लड़ने के लिए हिम्मत और साहस की बहुत ज़रूरत होती है। हम सोनाली बेंद्रे जी के जल्द ठीक होने की आशा करते हैं। English Babu Desi Mem में किरण कुमार ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो दोस्तों, इनके बारे में जानने की हम कोशिश करते हैं। तो चलो दोस्तों, इनके बारे में हम जानने का प्रयास कर रहे हैं। किरण कुमार का जन्म 20 अक्टूबर 1945 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। किरण एक कश्मीरी पंडित परिवार से हैं। उनके पिता का नाम जीवन कुमार है। उनकी माँ के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। उनकी दो बहनें हैं और एक भाई है। उनके भाई का नाम भूषण जीवन और बहनों के नाम निक्की जीवन, रिक्की उग्रा हैं। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई इंदौर के एक बोर्डिंग स्कूल से की है। उसके बाद उन्होंने मुंबई के बांद्रा में आरडी नेशनल कॉलेज में दाखिला लिया और बाद में पुणे में film and television industry of India में दाखिला लिया। किरण कुमार एक भारतीय थिएटर अभिनेता हैं जो हिंदी, राजस्थानी, गुजराती फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत हिंदी टीवी जगत से की है। उनकी कुछ प्रसिद्ध टीवी सीरियल हैं धर्म युद्ध, शपथ, अंधी, आर्यमान, एहसास, घुटन, मंजिल, मर्यादा, कर्ण द डिटेक्टिव, मिली वैदेही, विरासत, संयुक्त वारसी जैसी कुछ उनकी प्रसिद्ध फिल्में हैं। प्यार किया तो डरना क्या, इंस्पेक्टर, खुदा गवाह, अपराधी, ब्रदर्स बॉबी जासूस, Akashvani, with love Delhi, lock, Kargil, Kyun kill my जथ नहीं, बोल्ट जीवनदाता। हाल ही में उनकी एक न्यूज आई कि वे कोरोना पॉजिटिव हो गई हैं और वे अपने घर में ही खुश कुछ दिनों के लिए क्वारंटाइन हैं। उन्होंने पिछले दस दिनों से खुद को अपने घर में क्वारंटाइन रखा है और इस खबर की पुष्टि उन्होंने खुद की है। तो दोस्तों, किरण कुमार की शादी गुजराती एक्ट्रेस सुषमा शर्मा से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटा का नाम शौर्य कुमार और जो एक अभिनेता हैं उनकी बेटी का नाम विकास कुमार है। English Babu Desi Mem में राजेश्वरी सचदेव एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस हैं जो कि अपने अभिनय को बखूबी निभाया है, जो कि हिंदी सिनेमा में सक्रिय हैं। अगर इनके निजी जीवन की बात की जाए तो राजेश्वरी सचदेव का जन्म 2 मार्च मुंबई में एक पंजाबी परिवार में हुआ था। राजेश्वरी की शादी टीवी फिल्म अभिनेता वरुण बडोला से हुई है। तो इनके करियर की बात क्या है तो हम इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। राजेश्वरी नर अपने करियर की मराठी सिनेमा की हैं। इसके बाद उनकी पहली फिल्म श्याम बेनेगल निर्देशित सूरज का सातवां घोड़ा थी। यह फिल्म काफ़ी बड़ी हिट साबित हुई थी। इसके बाद वो सरदारी बेगम, समर हरी भरी, Netaji Subhash Chandra Bose the forgotten hero जैसी फिल्मों में नजर आई हैं। बॉलीवुड के अलावा वो Hollywood film Little Buddha, Tales of Kamasutra में भी दिखाई दी हैं। प्रवीण निश्चल ने करियर की फिल्म में जो काम किया है वो बखूबी निभाया है। इन्होंने English Babu Desi Mem film में बखूबी इस फिल्म को निर्देशित किया है। इनके निर्देशन और लेखन हैं। उन्होंने पिक्चर फिल्में, टीवी सीरियल और टीवी विज्ञापन बनाए हैं। वो अभिनेता नवीन निश्चल के छोटे भाई हैं। इनका जन्म दिल्ली, भारत में हुआ था। ये भारतीय हैं। इनका सक्रिय वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर से इन्होंने फिल्मी कैरियर में काम करना शुरू किया है। तो दोस्तों, इनके जीवन के बारे में हम जानने का प्रयास करते हैं। प्रवीण निश्चल का जन्म दिल्ली में हुआ था और उनकी प्रारंभिक शिक्षा कलकत्ता के पार्क इंग्लिश स्कूल में हुई थी।
जिसमें कक्षा आठ से उन्होंने वर्ष के सबसे उत्कृष्ट छात्र के स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था। अपने प्रारंभिक वर्षों से वो अभिनय और वाद विवाद में मंच पर बहुत सक्रिय थे, जिसमें उन्होंने कई पुरस्कार जीते। आठ के बाद वे दिल्ली स्कूल चले गए और Delhi public school Mathura road में अपनी स्कूल, स्कूली शिक्षा पूरी की, जहां उन्हें वाद विवाद में कई पुरस्कार मिले और उन्होंने स्कूल के वार्षिक दिवस समारोह में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर द्वारा सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार भी दिया गया था। जाकिर हुसैन ने उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से बीएससी से स्नातक किया है। फिर उन्होंने हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में छात्र दर्शन में एमए में प्रवेश लिया, लेकिन इसे आधा ही छोड़ दिया और फिल्मों में काम करने के लिए मुंबई आ गए और अपने भाई नवीन निश्चल के साथ शामिल हो गए, जो उस समय पहली बॉलीवुड फिल्म सावन भादों में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। तो दोस्तों, इनके करियर की भी हम जानकारी आपको बता देते हैं। तो प्रवीण ने अपने करियर की शुरुआत मोहन सहगल के मुख्य सहायक निर्देशक के रूप में फिल्म सावन भादों की जोड़ी नवीन निश्चल और रेखा ने अभिनय किया था। उन्होंने मोहन सहगल को प्रोडक्शन में भी मदद की और कई सालों तक अपने भाई नवीन के लिए बिजनेस सेट रहे। उन्होंने नवीन, रेखा, रीना राय, अमजद खान, प्रेम चोपड़ा आदि अभिनीत फिल्म जान से प्यार में एक निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू किया, जिसमें आर डी बर्मन का संगीत था। फिल्म की शुरुआत आशा भोसले द्वारा दिए गए थे। दो गानों की रिकॉर्डिंग से हुई थी। ये भारतीय भावनाओं के साथ अंतर्राष्ट्रीय जेम्स बॉन्ड बार्ड की तर्ज पर था। अपने समय की सबसे महंगी फिल्म। इस फिल्म का विशेष प्रभावी आपजी स्टूडियो लॉस एंजल्स के जॉन डिक्स्टा द्वारा दिया जाना था, जिन्होंने जॉर्ज लुकास के साथ साझेदारी में महाकाव्य फिल्म स्टार वार्स बनाई थी। इसको लेकर कई तरह की चर्चाएं भी हुई। प्रवीण ने फिल्म की सात रीलों की शूटिंग की, लेकिन दुर्भाग्य से निर्माता द्वारा फिल्म को छोड़ दिया गया क्योंकि वो वित्तीय कठिनाइयों में भाग गया था। एक ऐसी प्राकृतिक की थे जिन्होंने दुर्भाग्य से फिल्म को किसी अन्य प्रोडक्शन हाउस द्वारा अपने हाथ में लेने की अनुमति नहीं ली। इसी शुरुआती झटके के बाद प्रवीण ने शरद चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित बंगाली ऐतिहासिक क्लासिक श्रीकांत के चार खंडों के अधिकार के लिए उन्होंने दूरदर्शन के लिए प्रायोजित टीवी सीरियल में पहले दो खंड बनाए, जिसे श्रीकांत कहा जाता है, जिसमें फारूक शेख, सुजाता मेहता, प्रियदर्शनी, भारत भूषण आदि शामिल हैं। ये अली द्वारा, अली रजा द्वारा लिखा गया था, जयदेव द्वारा संगीत था और मनमोहन शेट्टी के साथ संयुक्त रूप से निर्मित किया गया था। और प्रदीप अपुरू यह सीरियल आधे घंटे के 18 एपिसोड का था और पूरी तरह से फिल्म पर शूट किया गया था। सीरियल था।
यह एक बड़ी सफलता थी कि इसे बड़ी आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। यह बीबीसी के चैनल वन और टू पर प्रदर्शित होने वाला अब तक पहला एशियाई धारावाहिक था। उपरोक्त धारावाहिक के कुछ हिस्सों का उपयोग करते हुए प्रवीण ने कुछ और शूट किए। एक फीचर फ़िल्म राजलक्ष्मी बनाई गई। इसमें मिस्टर एफ़ सी मेहरा को मुख्य रूप से विदेशी बाजारों के लिए बेचा गया था। धारावाहिक की सफलता के बाद दूरदर्शन ने तब तक प्रवीण को क्लासिक उपन्यास के तीसरे खंड में काम करने के लिए आमंत्रित किया और फिर आधे घंटे के 24 एपिसोड में श्रीकांत बनाने के लिए कमीशन दिया। फारूक शेख ने फिर श्रीकांत की भूमिका निभाई और उनके साथ कलाकारों में शामिल हुए। इरफान खान, मृणाल कुलकर्णी, रविंद्र मनकानी, ए के हंगल आदि। इसके द्वारा प्रवीण ने शाहरुख खान, सोनाली बेंद्रे, रशीद जाफरी आदि अभिनीत एक feature film English Babu Desi Mem का निर्माण और निर्देशन पूरा किया। उन्होंने 90 मिनट की एक टीवी फ़िल्म जहाँ प्यार मिले का निर्माण, लेखन और निर्देशन किया। अवधि चैनल पर नौ पर कार्यक्रम निर्देशन की कटौती के लिए 2002 में मनमोहन शेट्टी की कंपनी एड ब्लैस शामिल है और एंटरटेनमेंट वन ऑफ़ नाम के एक फ़िल्म प्रोडक्शन डिविजनल शुरू किया। कंपनी ने लगभग 20 फीचर फ़िल्मों को वित्त पोषित और सह किया। कंपनी की ओर से रिलीज़ होने वाली पहली फ़िल्म 2003 में गंगा जल थी, जिसमें प्रवीण ने प्रकाश झा के साथ निर्माता और पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। 2007 में प्रवीण ने एडलैब्स, जो रिलायंस एडलैब्स बन गया, को छोड़ दिया और राम गोपाल वर्मा के साथ पार्टनर बन गए हैं। दोनों ने मिलकर फ़िल्म, तीनों फ़िल्मों का निर्माण किया। इसमें पहले अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन और ऐश्वर्या राय अभिनीत सरकार राज थी। इसके बाद कनेक्ट और फूंक दी 2009 में वो अलग हो गए थे, जिसके बाद वो प्रवीण ने दो पार्टनर्स निवास और रयान सुआरेस के साथ एक विज्ञापन film company White Onion Films शुरू की और कई टीवी विज्ञापनों का निर्माण किया। प्रवीण एक पिक्चर फ़िल्म का निर्माण कर रहे हैं। फ़िल्म की स्क्रिप्ट उन्होंने लिखी है। प्रवीण को एक लाइन प्रोडक्शन कंपनी भी है, जो फीचर फ़िल्मों, टीवी विज्ञापनों, फ़ोटो शूट आदि के लिए लाइन प्रोडक्शन, कास्ट रिपोर्टिंग और अकाउंटिंग करती है।